हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विक्की बामनिया। दोस्तों, आज आपका जो बायोलॉजी का आज का पेपर है, आप काफ़ी सारे बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर फिजिक्स Vavazodu मिला, केमिस्ट्री Vavazodu मिला, ऐसा Biology EnglishMedium के लिए मिलेगा या नहीं? तो आपकी जो ख्वाहिश थी वो आज पूरी होने जा रही है। Biology Vavazodu के लिए आज हमारे साथ नेशनल लेवल टीचर अवेलेबल है संजीव कुमार चौधरी, जो 10 सालों से भी ज़्यादा अलग-अलग कोचिंग में पढ़ा रहे, एमएससी किया हुआ है, पीएचडी उनका चल रहा है, 2 से भी ज़्यादा इंटरनेशनल रिसर्च पेपर भी उन्होंने पब्लिश किए हुए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है उन्हें बायोलॉजी में। उन्होंने बोला कि बच्चों के लिए मैं जो Vavazodu सेशन अरेंज करूंगा बच्चों को काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो अभी आपको क्या करना है सर, कितने क्वेश्चन करने वाले हम? हंड्रेड।
हंड्रेड।
हंड्रेड क्वेश्चन सर कराएंगे, बीच में आपको कॉन्सेप्ट भी समझाएंगे, आपको कॉन्सेप्ट को समझना है और ऐसे ही क्वेश्चन अगर गुजरात बोर्ड के एग्जाम में आए तो आपको सबमिट कर देना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो सर अब आगे, आगे कंटिन्यू करेंगे।
बच्चों, तो अभी जो है सो करीब हंड्रेड क्वेश्चन जो है ये बायोलॉजी में हम लोग जो कि टेंटेटिव हो सकते हैं, आ सकते हैं, और ये एक रिवीजन टाइप का क्वेश्चन है जो अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो सर ने आपको सारा इंट्रोडक्शन हो चुका है, इन सब की ज़रूरत तो नहीं है। तो फिर let us start. और स्टार्ट जो करेंगे तो इसमें सबसे पहला जो आया है हमारे पास, जो क्वेश्चन आया है वो क्वेश्चन कौन सा है, तो वो क्वेश्चन है which of the following plant is aquatic. ये जो है which of the, तो इसमें है एक आया है Vallisneria, sea grass, water hyacinth and all of these. ये चार जो ऑप्शन आए हैं ये हमको पेज 29 एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ में जो है ये दिखेंगे, पॉलिनेशन में जो है इसका जिक्र हुआ है। तो वहाँ पर मैं वेलिसनेरिया, सी ग्रास में जो जोस्टेरा इसमें आता है ये भी इसमें है, और ये जो है सो फ्रेश वाटर है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये जो है वो क्या हो जाएगा, इसका आंसर जो है ये ऑल ऑफ these, क्योंकि ये एक्वेटिक की बात किया गया है तो एक्वेटिक में ये जो है सो सारे के सारे जो है वो क्या हैं, एक्वेटिक हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है, next question, which of the following genetic mechanism prevents self pollination. Self pollination के लिहाज से अगर हम देखेंगे तो सेल्फ पॉलिनेशन का जो है ये कहाँ पर में बात हुई है, तो सेल्फ पॉलिनेशन का सबसे ये आउट ब्रीडिंग डिवाइसेज में से ये क्वेश्चन है, which of the following जेन, ये प्रिवेंशन जो हो जाता है, ऐसा क्या चीज़ है जो सेल्फ पॉलिनेशन को प्रिवेंशन कर, प्रिवेंट करता है, और ये कहाँ पर में आ जाता है, तो ये आउटब्रीडिंग डिवाइस। तो यहाँ पर मैं आउटब्रीडिंग डिवाइस में जो है ये भी पेज नंबर 31 में आउटब्रीडिंग डिवाइस की बात होती है। तो इसमें एक है ये सेल्फ पॉलिनेशन, इनब्रीडिंग डिप्रेशन का इससे कोई रिलेशन नहीं है। ये जो है सो आगे के चैप्टर में ये आ जाता है। ये सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी एंड डायोसियस, ये जो है डायोसियस में क्या होगा, जैसे पपाया हो गया, पपाया में जो है ये पपाया, पपाया जो है ये कि इसमें क्या होंगे, जो मेल प्लांट होंगे एंड फीमेल प्लांट होंगे, ठीक है। तो male plant and female plant जब हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, डायोसियस हो जाएगा। वो जो है उसमें आपस में सेल्फ, जब दोनों ही फ्लावर, मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर सेम प्लांट में हो तब सेल्फ पॉलिनेशन का जो है चांस रहता है। ये डायोसियस में ऐसा संभव नहीं है। तो ये डायोसियस में क्या होगा, सेल्फ पॉलिनेशन को ये एक मैकेनिज्म है जो प्रिवेंट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है मोनोशियस, मोनोशियस क्या हो जाएगा, जो ऐसा प्लांट जिसमें, ए, दोनों मेल एंड फीमेल फ्लावर जो होगा वो same, male and female reproductive organ जो होंगे वो सेम फ्लावर सेम प्लांट में होंगे, तब उसको मोनोशियस कहेंगे। तो ये सेल्फ पॉलिनेशन को प्रिवेंट नहीं कर सकता, इसमें हो जाएगा, ठीक है। तो डायोसियस और इनब्रीडिंग डिप्रेशन जो है ये हम लोग किस में देखते हैं, म-, <coughs> इसमें, अ, माइक्रो, ये एनिमल हस्बेंड्री वाला जो रहेगा, जो क्रॉसिंग जब देखते हैं तो वहाँ पर मैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन की, तो ये ऑलरेडी, अ, अ, अनरिलेटेड है। और सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी क्या होता है, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी हो गया क्या, जो एक ही प्लांट के, अगर एक प्लांट के जो कुछ एक ऐसे एलील होते हैं, जैसे कि केस होता है ब्रासिका ओलेरेसिया, ब्रासिका ओलेरेसिया में एक से ज़्यादा ए-, कुछ एलील होते हैं और वो एलील जो होते हैं वो डिफरेंट में 30 एलील होते हैं। 30 एलील का क्या होता है, जो एक में अगर पॉलन ग्रेन में मान लीजिए पॉलन ग्रेन में एस है, एस नाम का एस वन है और उसके स्टिग्मा में जो है वो दो एलील होंगे, अगर वो S two and S three ये अगर दोनों होंगे तब ये जो है सो पॉलिनेशन जो होगा वो हो सकते हैं, तब ये पॉलिनेशन हो सकते हैं। अगर ये नहीं होगा तो फिर पॉलिनेशन ये क्या होगा, डिसिमिलर, एस वन से S two and S three dissimilar हो गया, तब ये सेल्फ इनकॉम्पेटिबल, सेल्फ ये कॉम्पिटिबल है। और अगर नहीं होगा, अगर सिमिलर हो जाएंगे तो फिर अगर यहाँ पर भी मान लें कि जो S one and S three आ जाए तो फिर क्या होगा, पॉलिनेशन हो जाएगा। तो यहाँ पर भी क्या होगा, सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी जरूरी नहीं है कि हमेशा हो, तो ये भी जो है सो इसको रोक नहीं पाएंगे। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो आंसर इसके क्या हो जाएंगे, डायोसियस प्लांट्स जो हैं ये इसके आंसर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखेंगे, which artificial reproductive technology technique ART technique involves injection of sperm directly into ovum. ठीक है, तो यहाँ पर में ये जो है सो डायरेक्टली ओवम में जो है ये इंजेक्ट किया जाएगा स्पर्म को। तो यहाँ पर में गिफ्ट क्या है, गैमीट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर। तो गैमीट को जो है सो डायरेक्ट एक फीमेल से दूसरे फीमेल में जो ट्रांसफर किया जाएगा, that one is gamete, ये हो जाएगा गैमीट। नेक्स्ट है ये आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। ये जो है सो अगर किसी को ओलिगोस्पर्मिया का केस रहता है तो ऐसे केस में स्पर्म को कलेक्ट करके जो है इंसेमिनेट किया जाता है artificially, that one is artificial insemination. Intrauterine transfer होता है ये, तो यहाँ पर भी ये, ये भी नहीं पूरी तरह से, लेकिन ये क्या होगा, ये जो है ये स्पर्म इंजेक्शन होता है, इंट्रासेल्यूलर ये इंजेक्शन जो होगा, इंजेक्शन के थ्रू जो है माइक्रोपिपेट इंजेक्शन के थ्रू स्पर्म का जो इंजेक्शन होगा that one is इसमें होगा आईसीएसआई। ठीक है, तो ये डी जो होंगे ये इसके आंसर होंगे। ठीक है, और ये हम लोगों को जो है सो पेज नंबर 64 एनसीईआरटी में जो है ये देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो है चौथा क्वेश्चन, हाँ फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन में जो है ये क्या सब है, assertion pollen grain can withstand, withstand मतलब रुक सकता है high temperature and strong acid and alkali. ठीक है, ये चीज हम लोगों को पता है। क्या जो पॉलन ग्रेन जो है सो क्या पॉलन ग्रेन के बारे में हम लोगों ने पढ़ा भी है क्या, जो ये हाई टेम्परेचर को सस्टेन करता है, ठीक है, और क्यों कर पाता है, तो पॉलन ग्रेन का जब हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो उस स्ट्रक्चर में क्या रहता है, एक्साइन एंड इंटाइन जो रहता है, और वो जो एक्साइन होता है उस एक्साइन में जो है सो कुछ केमिकल होते हैं जिस केमिकल का नाम होता है स्पोरोपोलेनिन, और वो स्पोरोपोलेनिन ऐसा है जिस पर में कोई acid, enzyme, alkali, base, temperature सबका जो है सो कोई फर्क, अ, अ, अफेक्ट नहीं क-, कर पाता, ठीक है। तो यहाँ पर मैं pollen grain can withstand high temperature, high temperature and strong acid and alkali, बिल्कुल सही बात है। अ, ए, रीजन में क्या दिया है, exine of pollen grain is made up of sporopollenin, तो जाहिर सी बात है ये जो है ये क्या है, बिल्कुल सही है, और बिल्कुल अगर सही है तो इसके आंसर क्या हो जाएंगे, A and R, both are true and R is the true explanation of, ठीक है। तो ये हो गया फोर्थ का जो है ये एक। Fifth, which temperature is suitable for storage of pollen grain for long duration, ठीक है। तो इसमें जीरो डिग्री सेल्सियस जो है ये हम लोग फिजिक्स में पढ़ते ही हैं, जो क्या जिस पर में वाटर के तीनों कंडीशन में जो है, अ, वाटर अवेलेबल हो। दूसरा क्या है तो, ए, वाटर का तो जीरो डिग्री जो है सो कोई इस पर में क्या होगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक्चुअली में इनएक्टिव हो जाते हैं इस टेम्परेचर पर में। थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस में जो है सो सबका मेटाबॉलिज्म रेट जो है सो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो डिस्ट्रॉय होने के चांस है, ठीक है। मतलब सब जो है ये क्या होगा, पॉलन ग्रेन, ए, के लिए सूटेबल नहीं है प्रिजर्व करने के लिए, ठीक है। हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर में क्या होगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, लेकिन minus one ninety six degree Celsius, minus one ninety six degree Celsius किसके कारण होता है, ये किसका टेम्परेचर होता है, तो लिक्विड नाइट्रोजन का। किसका होता है, लिक्विड नाइट्रोजन का। और लिक्विड नाइट्रोजन का जो होता है तो इसमें कोई भी चीज़, जीन बैंक, ठीक है, जीन बैंक या स्पर्म बैंक, ये सब जो होते हैं तो आप इसमें किसी भी लिविंग थिंग को या इस सेल को दे करके और जितना दिन तक, जितना साल तक, ठीक है, टाइम अनलिमिटेड, जब तक आप चाहें उसको उसमें रख दीजिए, ये एकदम पड़ा रहेगा, ठीक है। पड़ा रहेगा से मतलब चलता रहेगा, इसको कोई डिस्ट्रॉय नहीं होगा। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। तो ये क्या हो गया, minus one ninety six degree Celsius में जब तक चाहें इसको रख सकते हैं।
और ये जो है सो आप <coughs> क्या हाँ हाँ फिफ्थ हो गया। फिफ्थ के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स्थ, हाँ, which of the, which of the following group of seed contain perisperm, ठीक है, तो यहाँ पर में which of the following group of seed, तो यहाँ पर में ये जो दिया गया है एनसीईआरटी में क्लियर लाइन है, इसमें ब्लैक पीपर एंड बीट है, black pepper and pea and beet chickpea, ये सब जो है सो नहीं, इसका आंसर जो है सो क्लियर कट की क्या होगा, ब्लैक पेपर एंड बीट। ये क्या होता है, नुसेलस, नुसेलस <coughs> ऑफ द, अ, ये एम्ब्रियो सैक जो होते हैं उसके सेल जो है वो परसिस्टेंट रहते हैं। और परसिस्टेंट से मतलब क्या होता है, सीड जब बनते हैं, फ्रूट बनते हैं, तो सीड के साथ वो जो है परसिस्टेंट रहता है, वो ख़त्म नहीं होता। और वो जो नहीं होता तो उसी को क्या कहा जाता है, पेरिस्पर्म। और ये पेरिस्पर्म जो होगा वो किस में होगा, ब्लैक पेपर एंड बीट में होगा, ठीक है। और ये जो होगा, ये इसका जो है सो हम लोग कौन से पेज नंबर 36 नंबर पेज एनसीईआरटी में जो है इसको मेंशन किया गया है। सेकंड पारा का लास्ट लाइन जो होगा, लास्ट सेंटेंस, उसमें जो है इसके बारे में दिया गया है। ये दो एग्जाम्पल जो है इसके होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो होंगे <clears throat> इसमें match the column 1 with column 2। Column 1 में क्या सब है, myometrium, perimetrium, endometrium, mons pubis. तो इसमें जो है आंसर <coughs> ये क्या है, तो ये हम लोगों को एक चीज पता है, जो यूटेरस का, यूटेरस का जो होगा वो क्या होंगे, यूटेरस के स्ट्रक्चर जो होंगे ये <coughs> दो नंबर, दो नंबर से 3 नंबर में यूटेरस के डिटेल लेबलिंग के साथ ये सब जो है सो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो यूटेरस के जो पार्ट होंगे उस पार्ट में <coughs> बाहर से, मतलब बाहर का जो पार्ट होगा उसको क्या कहा जाएगा, पेरीमेट्रियम। तो सबसे पहले आउटर मोस्ट पार्ट क्या होगा, आउटर मोस्ट पेरीमेट्रियम होगा, आउटर मोस्ट हो जाएगा। ये जो होगा मायोमेट्रियम जो होगा वो मिडिल हो जाएगा, एंड ये एंडोमेट्रियम जो होंगे वो इनर मोस्ट हो जाएंगे।
Inner most. And mons pubis जो है ये एक्चुअली में external part of external genitalia. Mons pubis जो होगा ये क्या होगा, पार्ट ऑफ एक्सटर्नल जेनिटेलिया। और ये जो होंगे एक्चुअली में फैटी लेयर होते हैं, ठीक है, ये फैटी लेयर होते हैं। और इसके हिसाब से अगर हम मिलाएं तो क्या होगा, <coughs> मिडिल <coughs> मायोमेट्रियम मिडिल लेयर हो जाएगा, perimetrium x perimetrium external membrane of the uterus, ठीक है, म-, हाँ, मॉन्स प्यूबिस फैटी हो जाएगा, endometrium innermost layer of uterus, ठीक है। और ये कहाँ पर में होगा, तो पी का टू, पी का टू इसमें है, क्यू का वन, पी का टू क्यू का वन इसमें नहीं है, पी का टू क्यू का वन, तब यही आर का थ्री, एंडोमेट्रियम इनरमोस्ट, हाँ ठीक है, आंसर ये होंगे, ठीक है। हम्म, सेवन नंबर क्वेश्चन हो गए हैं। सेवन का जो है इसका रेफरेंस आपको पेज नंबर फोर्टी सिक्स में मिल जाएंगे, ठीक है, इसका रेफरेंस आपको पेज नंबर सिक्स में, फोर्टी सिक्स में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या है, <coughs> choose the option from the following for correct statement. तो इसमें जो है करेक्ट स्टेटमेंट के लिए जो है sperms obtain nutrition from Sertoli cell, ठीक है। <clears throat> ये जो है यहाँ पर में हम एक एक्सप्लेनेशन देना चाहेंगे, वो ये कि ये ध्यान रखेंगे स्पर्मेटोजेनेसिस में, स्पर्मेटोजेनेसिस में जो एस्पोरोजिनस सेल होता है, स्पो-, एस्पोरोजिनस सेल को डेवलप करने के लिए जो Sertoli cell between the seminiferous tubules cluster में पाए जाते हैं वो होते हैं लार्ज, सर्टोली सेल। और वो सर्टोली सेल जो है वो क्या करते हैं, सेक्रीट करते हैं, वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं किसको, स्पोरोजीनस सेल को, जो कि स्पर्मेटोगोनियम से टिल स्पर्मे, स्पर्म, स्पर्मेटोजोआ बनते हैं, ठीक है। तो ये जो, जो choose the correct statement, correct statement को इसको पूरी तरह से करेक्ट नहीं लेकिन पार्शियली कहा कह सकते हैं, पूरी तरह से करेक्ट नहीं है। सर्टोली सेल प्रोड्यूसेज एंड्रोजन, ये तो एकदम लीडिंग सेल होता है, तो ये जो है सो गलत हो गया, ये नहीं होगा। लीडिंग सेल सिंथेसाइज एंड्रोजन बिल्कुल सही है। Leydig cell produced from ovary, ये जो है सो टेस्टिस में होता है, इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक है। Menstrual cycle is not observed during pregnancy, बिल्कुल सही बात है, तो ये भी सही हो गया, ये भी सही हो गया, ठीक है। हाँ, यहाँ पर मैं आप लोगों को ध्यान देना है क्या, जो अगर वन नहीं दे तो ये, ए, अगर स्ट्रिक्टर सेंस में, मोर स्ट्रिक्टली अगर कहा जाए तो यही जो है आंसर सही होगा, लेकिन कुछ जगहों पर मैं आपको जो है <coughs> ये भी आंसर मिल जाएंगे, लेकिन जो है स्ट्रिक्ट, वेरी स्ट्रिक्ट सेंस की बात करें तो ये आंसर जो है वो राइट होगा, ठीक है। लेकिन जो है लूजली अरेंज वाली जब बात होगी तो लूजली अरेंज में ये भी आ जाते हैं, ठीक है। ये और एट नंबर, हाँ, एंड नाइन नंबर, नाइन नंबर में जो है वो क्या है, after the use of which method there is no possibility of pregnancy, ठीक है। पहला है फिजिकल बैरियर। फिजिकल बैरियर का को अगर लगाया जाए, जैसे क्या डायाफ्राम होता है, वॉल्ट कैप होता है, ठीक है, तो ये जो <coughs> डायाफ्राम, वॉल्ट कैप, ये सब जो होगा फिजिकल बैरियर, इस सब का जो है इसमें ये फिजिकल बैरियर में <coughs> इस सब में क्या होंगे, जो कभी रप्चर हो जाए या किसी भी कारण से ये टूट फूट अगर हो जाए तो एक्सीडेंटली इसमें चांस होते हैं, किसके, कंसीव के, कंसीव होने के चांस इसमें हो सकते हैं। Chemical barrier method, chemical barrier में क्या होते हैं, जो क्रीम, जेली ये सब अगर यूज करते हैं तो ब-, <coughs> एक बार में दो सौ से तीन सौ मिलियन जो स्पर्म आते हैं, ये इतने सारे स्पर्म को हो सकता है जो कभी कमी पड़ जाए तो पूरा केमिकल उसको डिस्ट्रॉय ना कर पाए, ठीक है। तो ये सब भी ऑलमोस्ट ऑल the, ये सारे के सारे इफेक्टिव है, बट not सो।
मच, मतलब क्या, जो हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव हम इसको नहीं कह सकते, ठीक है। स्टर्लिटी मेथड, स्टर्लिटी मेथड में जो है ये क्या सब होते हैं, ट्यूबेक्टोमी एंड वैसेक्टोमी। ये जो ट्यूबेक्टोमी एंड वैसेक्टोमी है इसमें क्या हो जाता है, वैसेक्टोमी में वास डिफरेंस को कट किया जाता है, ठीक है ना, और इसमें ट्यूबेक्टोमी में जो है सो फैलोपियन ट्यूब को जो है सो कट किया जाता है, और ये जो होता है वो परमानेंट होते हैं, ठीक है। तो ये जो आंसर होगा ये बिल्कुल स्टेरिलिटी मेथड जो होगा वो सही होगा, ठीक है। एंड नेचुरल बैरियर मेथड क्या होते हैं, तो नेचुरल बैरियर मेथड कहा जाता है क्या, जो सबसे मोस्ट फर्टाइल पीरियड जो होगा वो क्या कहा जाता है, ten to seventeen days, ten to seventeen days of menstrual cycle जो होगा, ten to seventeen days of menstrual cycle जो होंगे इसको क्या कहा जाता है, मोस्ट फर्टाइल। अब क्या है, जो सबके अलग अलग जो है ये फिक्स मेंस्ट्रुअल साइकिल के लिए क्या कहा जाता है, theoretical twenty eight days, lunar month, इन सबको किया जाता है। लेकिन यहीं पर में इसका रेंज अगर देखा जाए तो रेंज क्या कहा जाता है, ट्वेंटी टू फोर्टी फोर डेज के बीच में कभी भी हो जाए तो ये जो है <clears throat> इसके बाहर अगर जाए तो क्लिनिकल प्रॉब्लम है, अदरवाइज ये कोई क्लिनिकल प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल है, ठीक है। तो इसीलिए नेचुरल, तो इसमें कब किसका मेंस्ट्रुएशन होगा ये प्रॉपर नहीं है, तो ये भी जो है सो हंड्रेड परसेंट फिक्स नहीं है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो स्टर्लिटी मेथड जो होगा वो जो होगा वो जेन्युइन आंसर होंगे, ठीक है। इसका रेफरेंस आपको पेज सिक्सटी वन में मिल जाएंगे। नाइन के बाद जो है टेन, हाँ ten, sexually transmitted diseases are caused by which micro organism, ठीक है। तो इसमें अगर हम बात करेंगे तो एसटीडी की जो बात होती है, एसटीडी बैक्टीरिया वायरस से होती है, ठीक है। वायरस बैक्टीरिया एंड फंजाई से भी होते हैं, फंजाई एंड प्रोटोजोआ से भी होते हैं, ठीक है। प्रोटोजोआ में जो है सो आप लोगों को लगे जो कभी सुना नहीं है तो ट्राइकोमोनस वेजिनेलिस ये होते हैं। एक है प्रोटोजोन ट्राइकोमोनस वेजिनेलिस, ठीक है, ये जो है सो प्रोटोजोन डिजीज ये कॉज करते हैं। अब यहीं पर में देखें तो वायरस में हम लोगों को पता है <coughs> ये वायरस में जैसे एचआईवी हो गया, ये इसके कारण होता है। फंजाई में जो है सो ईचिंग का रहता है। बैक्टीरिया से जो है सिफिलिस हो गया, ए, सिफिलिस डिजीज हो गया, प्रोटोजोन क्या की भी बात कर लिया। तो इसमें जो है ये क्या है, सारे के सारे जो है ये फीमेल में <coughs> ये जो है सो डिजीज एसटीडी जो है ये चारों के चारों करते हैं। तो इसके जो आंसर हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, टेन के डी हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। Which statement of the following is not correct for surgical method of contraceptive? ठीक है, तो ये जो है वो <coughs> नोट करेक्ट की बात किया गया है, not correct for surgical method of contraceptive. इसमें अगर हम बात करेंगे तो after tubectomy the ovum is not enter into the uterus. अभी कुछ देर पहले हमने कहा था क्या, जब फैलोपियन ट्यूब को कट कर देंगे तो फिर वो कैसे जाएगा isthmus, cornual region of the uterus में। <clears throat> ठीक है, तो वहां पर मैं ये नहीं जा पाएगा isthmic ampullary region of fallopian tube में, तो वहां पर मैं अगर नहीं जा पाएगा तो फिर क्या होगा, ये नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो कुल मिला करके जो ये बात जो है ये सही है, ये सही है। A small incision is done on the rete testis during vasectomy, ये तो गलत है। ये कहाँ पर में होगा, वैसेक्टोमी कहा जाता है, वासा डेफरेंसिया पर में जो है सो किया जाता है। ये क्या लिखा है, rete testis is the other part of testis, तो ये जो है नोट करेक्ट में आएगा। Next, after vasectomy the sperm is present in the epididymis. Of course epididymis के बाद वासा डेफरेंसिया आता है और वासा डेफरेंसिया में कट करता है। इसका मतलब क्या होगा, स्पर्म जो है सो एपिडिडाइमिस में मौजूद रहेगा लेकिन वहां तक नहीं आएगा। Surgical method are highly effective but their reversibility is very poor. ये बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर एक बार सर्जिकली जो है उसको कट करके रिमूव कर दिया जाता है या ब्लॉक कर दिया जाता है तो ब्लॉक होने के बाद अब जो है सो तुरंत के तुरंत तो ज़रूरत पड़ती नहीं है, बाद में उसको जो है सो महीनों सालों लोग कई साल दसों साल के बाद चाहते हैं फिर से करना, तब तक क्या होता है वो टिश्यू अपने आप को गिवन सर्कमस्टांसेस में एडजस्ट कर चुका होता है और उस एडजस्ट करने के बाद फिर से अगर हम उसको दोबारा जो ओपन करते हैं तो वो ओपन की संभावना जो है मिनिमम या फिर कहिए नेग्लिजिबल हो जाती है, तो इसी को कहा गया। तो ये बात भी सही है। तो कुल मिलाकर के क्या हो गया, एक B small incision is done on rete testis during vasectomy, ये जो है नोट करेक्ट आया। अब नेक्स्ट हम लोग जो देखेंगे क्वेश्चन हम्म, थर्टीन नंबर, थर्टीन नंबर क्वेश्चन में क्या है, the ratio nitrogen bases in a specific segment of double strand DNA is 52, which are linked by 3 hydrogen bond. So what is the ratio of purine nitrogen gases, purine bases होगा actually, purine nitrogen bases at the same segment. यहाँ पर मैं जो हम लोगों को ये देखना होगा क्या है, ये क्वेश्चन कह रहा है जब रेशियो ऑफ नाइट्रोजन बेसेस, अब जो है नाइट्रोजन बेसेस जो अगर 52% है, एट द सेम टाइम हमको क्या कह रहा है, which are linked by hydrogen bond, which are linked by 3 hydrogen bond. 3 hydrogen bond कौन बनाता है, तो ये हम लोगों को पता है, जो एडेनिन जो होगा, एडेनिन जो है ये क्या बनाता है, टी के साथ, अ, 3 हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, और जी जो है वो डबल बॉन्ड सी के साथ बनाता है, गुआनिन साइटोसिन के साथ बनाता है, ठीक है। तो अब, अब लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है, ये इस तरह से तो नहीं पूछा जो 80 का रेशियो 52 है, ये क्या कह रहा है, क्वेश्चन कहाँ पर में आ गया है, 3 हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है। अगर ये 3 हाइड्रोजन बॉन्ड हो गया तो ये क्या हो गया, यहाँ पर में जो है ये प्यूरिन हो गया, ठीक है, और ये पायरिमिडीन हो गया। तो प्यूरिन जितना चारगफ्स रोल, रूल के हिसाब से जो है हम लोग अगर देखेंगे तो ये क्या होगा, purine is equal to pyrimidine. और उस हिसाब से देखा जाए तो हमको क्वेश्चन क्या पूछा गया है, प्यूरिन नाइट्रोजन बेसिस, ठीक है। तो ये हमेशा जो होगा वो क्या होगा, 50-50 चारगाफ्स रूल के हिसाब से, तो इसके आंसर जो होंगे वो 50। हाँ, यहाँ ध्यान रखने वाली बात है, जो अगर आप पहला को सेंटेंस देख करके the ratio nitrogen B bases in specific segment of double stranded DNA is 52%, ठीक है, उस हिसाब से अगर आंसर पकड़ोगे तो फिर आंसर जो है सो गलत हो जाएगा, क्योंकि आप लोग जो है 52 पर में चले जाओगे। इस चीज को जो है वो ध्यान रखना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर में क्वेश्चन क्या है, what is the ratio of purine की बात करा है। अब प्यूरिन का रेशियो जब पूछेगा तो फिर क्या होगा, 50%। समझ में आया होगा जो कहाँ पर में क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 13, हाँ, फोर्टीन, फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन जो होगा, what were the brain capacity of Homo erectus, इसमें कुछ एक्सप्लेनेशन करने की जरूरत ज़्यादा पड़ती नहीं है। हाँ, जो, अ, ये, अ, इवोल्यूशन ऑफ मैन की बात होगी, इवोल्यूशन ऑफ मैन में जो है पहला होमो हैबिलिस का जो होगा वो इसका, अ, साढ़े छः सौ से आठ सौ सीसी, करंट मैन का जो होगा, जो होमो सेपियंस का जो होता है वो फोर्टीन हंड्रेड सीसी, नाइन हंड्रेड जो होगा वो किसका होगा, होमो इरेक्टस का। ठीक है, तो ये चीज हम लोगों को ध्यान रखना है, जो होमो इरेक्टस का जो कितना है, ए, ये नाइन हंड्रेड। ठीक है, और इसके जो होंगे पेज नंबर one forty one of N C E R T का जो फर्स्ट लाइन होगा उसी में इस बात को मेंशन कर दिया गया है। क्लियर है? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग देखेंगे, हम्म, from where the drug smack is extracted. ठीक है, ये जो बात आएगी तो ये भी जो होगा ये डायरेक्ट कहाँ पर में फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन जो होगा इसका from the seed of Atropa belladonna. ठीक है, एट्रोपा बेलाडोना ये सब जो है हेल्यूसिनोजेनिक ड्रग होता है ये, तो ये इसमें नहीं आएगा। ठीक है, ये जो है सो भांग, कैनाबिस जो हो गया, भांग और गांजा हशीश का होता है, cannabis sativa and cannabis indica, तो ये इसलिए ये नहीं हो होगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है from the latex of opium poppy, इसमें ये होंगे। ठीक है, इसमें स्मैक जो है मॉर्फिन, डाई, डाई एसिटाइल मॉर्फिन जो होते हैं उसी को जो है सो लेटेक्स वहाँ पर में मॉर्फिन बनाया जाता है। ठीक है ना, और इससे जो है सो कोक बनते हैं। ठीक है, कोक, कोके किससे, एरिथ्रोजाइलम कोका, इस प्लांट से। ठीक है, तो ये नहीं होंगे। आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी हो जाएगा। ठीक है, और ये वन फिफ्टी एट नंबर पेज में आप लोगों को इसके एनसीईआरटी में इसके डिटेल दिख जाएगा। ठीक है, which one of the following fish is different from other fishes on the basis of habitat? ठीक है, तो हम लोगों को ये क्या कहते हैं, <coughs> हाँ सिक्सटीन, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में जो है ये हम लोगों को एक जगह दिखता है जो edible fresh water fishes and edible marine fishes, इस दोनों में जो नाम आता है तो इसमें किसका किसका नाम आता है, ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे जाते हैं। हिल्सा, सार्डाइन, मैकेरल, पॉम्फ्रेट, ये चारों क्या हैं, ये बुक में 169 पेज नंबर पर में एनसीईआरटी के दिए गए हैं। ये जो चारों हो जाते हैं ये चारों क्या है, मेराइन एडिबल फिश, जबकि कैटला, रोहू एंड कार्प ये जो होते हैं ये क्या हो जाता है, फ्रेश वाटर एडिबल फिश। तो यहाँ पर में तीन जो है वो क्या हो जा रहा है, ए, मेराइन फिश, और ये अकेला जो है वो क्या हो गया, फ्रेश वाटर एडिबल फिश, इसीलिए ये आंसर इसमें होंगे। सिक्सटीन के, हाँ, सेवनटीन, सेवनटीन में आइडेंटिफाई the compatible pair, यहाँ पर मैं आइडेंटि, ये जो हम सेवनटीन नंबर का जो क्वेश्चन देख रहे हैं ये आपको 183 पेज नंबर एनसीईआरटी में इसका है। तो एस्परजिलस नाइजर ये साइट्रिक एसिड बनाता है, सही है, ठीक है। एसिटोबैक्टर एसिटी ये जो है ये क्या हो जाते हैं, स्ट्रेप्टोकाइन, ये एसिटिक एसिड बनाते हैं, ये गलत हो गया, ठीक है। नेक्स्ट जो है क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ये ब्यूटाइरिक एसिड बनाते हैं, इसीलिए ये गलत हो गए। एंड ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, नहीं, ये साइक्लोस्पोरिन बनाते हैं, इसीलिए ये भी गलत हो गया, ठीक है। तो ये एस्परजिलस नाइजर साइट्रिक एसिड बनाते हैं, ये इस लिहाज से जो है ये सही हो गया। तो 183 पेज में इसके, अ, रेफरेंस आपको दिखेंगे, ठीक है। हाँ, question number 18, which are the following enzymes whose recognition site are present on ampicillin resistance gene in PBR three twenty, PBR three twenty two, okay twenty two, ठीक है। हाँ, तो ये 18 नंबर के जो क्वेश्चन हो जाएंगे इसमें क्या सब होगा <coughs> जब हम देखते हैं तो इसका जो है सो पे 18, हाँ 18 नंबर के जो 199 पेज बायोटेक्नोलॉजी में वहाँ पर मैं प्रिंसिपल्स में जो है ये इसका नाम है, वहाँ पर मैं अगर एम्पीसिलिन रेसिस्टेंस जीन का जो देखेंगे तो वहाँ पर मैं दो रिकॉग्निशन साइट ये PVU and पी एस टी वन है। ये जो है सो फिगरेटिव डिटेल है, यहाँ पर मैं लैंग्वेज में नहीं फिगर में इसका एक स्ट्रक्चर होगा, वो स्ट्रक्चर में इसके डिटेल है, ठीक है। तो वहाँ पर मैं क्लियर कट एम्पीसिलिन लिखा होगा पिंक कलर का, और वहाँ पर में जो है P V U one and P S T one, ये दोनों रिकॉग्निशन साइट है उसके, ठीक है। एटीन, हाँ, which protein is used to treat emphysema, ये इंटरफेरॉन नहीं होगा, हाँ अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, ठीक है, alpha one antitrypsin page number two thirteen में इसका जिक्र है, बायोटेक्नोलॉजी के मदद से ये बनाया गया है, ठीक है। अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन ये बायोटेक्नोलॉजी के मदद से जो है ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म से बनाया जाता है, जिसका एम्फीसीमा के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल होता है। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख twenty, by which of the following equation the Verhulst Pearl logistic growth is described. यहाँ पर में जो है ये <coughs> कोई ये सिंपल सा वर्हॉल्स्ट लॉजिस्टिक ग्रोथ जो है इसके रूल ये है, ये जो रूल है इसमें क्या है, पॉपुलेशन डेंसिटी इन टाइम जो होगा एंड are क्या है, रेट ऑफ नेचुरल इंक्रीज हो जाएगा एंड इनिशियल एंड फाइनल, ठीक है। इस तरह से जो अगर हम देखेंगे तो इक्वेशन में जो है ये फिट बैठते हैं और यही इसका इक्वेशन ये भी जो है सो क्लियर कट आपको दी, <clears throat> ये दिया गया है और इसका डिराइवेशन जो है आपको नोट में दिया जाएगा, ठीक है, ये आप लोग देख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग देखेंगे, वैसे पेज 231 में इसको मेंशन किया गया है एनसीईआरटी में। Which one of the following represents a deviation from Mendelian concept? तो यहाँ पर में सेग्रीगेशन मेंडेलियन कंसेप्ट में होते हैं। से-, सेग्रीगेशन क्या हुआ, जो ये law of purity of gametes जो होंगे उस समय क्या होगा, at the time of gametogenesis एक जीन के अगर दो एलील है तो दोनों जो है वो एक दूसरे से सेपरेट होते हैं मियोसिस के समय, ठीक है। तो ये हो गया प्यूरिटी ऑफ गैमीट, ये भी जो है सो मेंडेलियन लॉ को फॉलो करता है। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, यहाँ पर में जो है सो दो जीन वाली जो बात होती है, टू जीन का जो है, ए, सॉरी, ये इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट मेंडेलियन कंसेप्ट जो है इसको फॉलो करता है, लेकिन इनकम्प्लीट डोमिनेंस में क्या है, जो रेशियो तो आते हैं किस चीज का, one is to two is to one, जैसे एंटीराइनम मैजूस में आते हैं, स्नैपड्रैगन में आते हैं, ठीक है। तो इस सब में जो है सो शू फ्लावर, डॉग फ्लावर, इन सब में रेशियो आते हैं, लेकिन क्या होते हैं जो <clears throat> मिराबिलिस जलापा में भी ये रेड रेड एंड दो जो है ये पिंक होते हैं एंड वाइट, ये क्या होते हैं जो तीन फिनोटाइप जो है, फिनोटाइप कितने हो गए, तीन तरह के फिनोटाइप हो गए। ये चीज जो है इनकम क्यों होते हैं, तो यहाँ पर में जो हाइब्रिड होते हैं, हेटेरोजाइगस कंडीशन होते हैं, तो ये एक इसका होगा एलील, एक इसका एलील, और ये दोनों अपने आप को इक्वली एक्सप्रेस करते हैं। किस केस में, इनकम्प्लीट डोमिनेंस के केस में। तो ये जो है सो डेविएशन मतलब मेंडेलियन लॉ को ये फॉलो नहीं करता और फॉलो नहीं करता, इसीलिए जो है यहाँ पर में ये आंसर होंगे, ठीक है। 21 नंबर क्वेश्चन हो गया, इसको भी आप 76 नंबर पेज में जो है देख सकते हैं एनसीईआरटी की। हाँ, 22 नंबर क्वेश्चन में जो होगा ये क्या, a human female with Turner syndrome. Turner syndrome में हम लोगों को क्या पता है, जो इसमें 45 क्रोमोजोम ही होते हैं। 45 क्रोमोजोम जो होते हैं ये क्या होते हैं, ये फीमेल में जो होगा ये एक एक्स, वन एक्स जो होंगे वो कम होंगे, 44 प्लस एक्स जी ये होते हैं। अच्छा, तो ये होंगे, ये किसका होगा, टर्नर सिंड्रोम का होगा। ये आपको 91 पेज में, ठीक है ना, एनसीईआरटी में डिजीज वाला जो सेक्शन होता है वहाँ पर में दिख जाएगा, ठीक है। तो ये इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये इसके सही है, वन एडिशनल एक्स क्रोमोजोम, ये गलत हो जाएंगे। एग्जिबिट्स मेल कैरेक्टर्स गलत हो जाएंगे। Is able to produce children with normal husband, ये भी गलत हो जाएंगे। तो कुल मिला के आंसर जो है ये आ जाएंगे। ट्वेंटी सेकेंड हो गया। ट्वेंटी सेकेंड के बाद जो है Twenty third, the net electric charge on DNA and histones are. अब 23 में जो ही हम लोगों को एक चीज पता है क्या, डीएनए जो है वो क्या होते हैं, एसिडिक होते हैं। डीएनए किसके कारण एसिडिक होते हैं, तो यहाँ पर में जो फॉस्फोरिक एसिड के कारण डीएनए एसिडिक होते हैं, और वहाँ और इसको बैलेंस करने के लिए क्या होता है, हिस्टोन प्रोटीन। और हिस्टोन प्रोटीन जो होते हैं उसमें आर्जिनिन एंड लाइसिन, ये दोनों बेसिक एमिनो एसिड है जो बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, मतलब मैक्सिमम अमाउंट में हिस्टोन प्रोटीन में होते हैं। और वो क्या करते हैं, negative of the DNA is equalise और balance by arginine and lysine of the histone protein, ठीक है। तो यहाँ पर मैं the net electric charge on DNA and histone is, तो डीएनए का क्या होगा, निगेटिव होगा एंड हिस्टोन का पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो ये सब जो है सो किसमें, ठीक है, तो ये 23 नंबर का क्वेश्चन हो गया। ये 99 नंबर पेज पर में इसका डीएनए का जो है सब कुछ डिटेल दिया गया है, ए, इस क्वेश्चन का reference. Next 24, the promoter site and the terminator site for transcription are located at. यहाँ पर में जो है सो 24 नंबर क्वेश्चन में जो हम लोगों को देखना होगा वो क्या होता है, जो प्रमोटर जो होगा, अगर कोई एक जीन है, कोई एक जीन है तो यहाँ पर में क्या होगा, ये अगर प्रमोटर हो गया, <coughs> ये स्ट्रक्चरल पार्ट हो गया और ये क्या हो गया, टर्मिनल पार्ट हो गया। तो जो अटैच होगा, क्या अटैच होगा ट्रांसक्रिप्शन के लिए, जो <clears throat> पॉलीमरेज एंजाइम होगा वो अटैच होगा इस जगह पर में, प्रमोटर पर में अटैच होगा, और प्रमोटर जो साइड होगा ये अप स्ट्रीम 5 के तरफ होगा, ठीक है। एंड टर्मिनेटर जो होगा वो इस तरफ, ये क्या होगा, थ्री ओ एच, ठीक है। तो इस तरफ होगा, तो ये 5 प्रीम के तरफ होगा एंड थ्री ओ एच के तरफ होगा, तो 5 up stream and 3 down stream, ठीक है। ये जो है तो इसके आंसर बी।
और इसका रेफरेंस आपको एक 108 नंबर पेज एनसीईआरटी में दिख जाएंगे, ठीक है। Question number 25, which of the following steps in transcription is catalyzed by RNA polymerase? RNA polymerase transcription जो है तो ये होंगे, तो वो क्या सब होंगे? <coughs> आरएनए पॉलीमरेज किसको कैटेलाइज करते हैं? तो यहाँ पर मैं एक चीज हम लोगों को ध्यान देना होगा, जो आरएनए पॉलीमरेज पर में, आरएनए पॉलीमरेज पर में ये इनिशिएशन फैक्टर जो होगा वो सिग्मा जो होगा, ठीक है, सिग्मा एंड टर्मिनेशन फैक्टर जो होंगे वो रोहो होते हैं। ये करता सारा काम आरएनए पॉलीमरेज ही है, लेकिन इसमें जो है क्लियर कट बच्चों ध्यान दीजिएगा इस बात कर को, जो 25 क्वेश्चन 110 पेज में आपको दिखेगा, और वहां पर मैं कहता है क्या, एक वर्ड यूज किया है ट्रांजिएंटली। ट्रांजिएंटली, ट्रांजिएंटली मीन्स क्या, कुछ देर के लिए, कुछ क्षण के लिए। सारा काम कौन करता है, आरएनए पॉलीमरेज। कुछ क्षण के लिए ये, ए, सिग्मा फैक्टर जुड़ता है और, अ, ट्रांसक्रिप्शन को जो है ये स्टार्ट कर देता है। स्टार्ट करते ही वो डिटैच हो जाता है। उसके बाद ये क्या करता है, बगैर सिग्मा फैक्टर के ये आर आरएनए पॉलीमरेज इसको इलोंगेट करता है, और फिर जो है सो कुछ पल के लिए जब भी आरएनए पॉलीमरेज से टर्मिनल रोहो फैक्टर जुड़ता है तो ट्रांसक्रिप्शन जो है वहीं पर में चेक हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। और फिर जब भी ये अलग हो, तो ब्रेक हो जाता है तो फिर सारा सिस्टम वहीं पर में स्टॉप हो जाता है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो सिर्फ अ-, अकेले आरएनए, ओनली आरएनए पॉलीमरेज के कारण जो काम हो रहा है वो क्या है, इलोंगेशन हो रहा है। आप लोगों को समझ में आ गई होगी ये बात। अब हम लोग जो है सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर जो है वो कौन सा, 26, 26 में while analysing the DNA of an organism a total number of 5386 nucleotide, ध्यान रखेंगे क्या लिखा है, nucleotides were found out of which the proportion of different bases were.
Proportion of different bases, adenine 29%, guanine 17%, cytosine 32% and thymine 17%. Considering the Chargaff's rule, it can be concluded that <coughs> अब देखिए, हमने शुरू में कहा था जितना एडेनिन होगा उतना ही टी होगा, थाइमिन होगा, लेकिन यहाँ पर मैं एडेनिन को 29% कहा जबकि थाइमिन को 17%। कहीं से जो है ये मेल नहीं खा रहा है, मतलब ये दोनों जो है सो अलग-अलग है, एक साथ नहीं है। दूसरा गुआनिन 17% हुआ तो साइटोसिन को भी 17%, लेकिन ये अलग है। इसका मतलब क्या है, जो ये जो है यहाँ पर मैं लिखा है न्यूक्लियोटाइड्स, ये न्यूक्लियोटाइड्स है, इसका क्या मतलब हुआ, ये न्यूक्लियोटाइड जो है <clears throat> double helix नहीं है, डबल हेलिक्स नहीं है तो क्या होगा, ये ए, सिंगल स्ट्रैंडेड होगा। तो यहाँ पर मैं <clears throat> it is a single stranded DNA इसका होगा, ठीक है। क्यों होगा ये समझ में आ गया होगा। हाँ, नेक्स्ट जो क्वेश्चन हम लोग देखेंगे वो है 27, the bones of four limbs of whale, bat, cheetah and man, man are similar in structure because, ये जो है <coughs> ये क्या है, इसका अगर हम लोग जो बात करेंगे तो 131 पेज नंबर के फिगर में एक साथ इनको दिया गया है। इस सब का क्या है, फिगर में क्या दिया गया है, तो ये दिया गया है whale, bat, cheetah and man, इन सब के जो है फोर लिम्ब मतलब अगला हाथ जो होंगे, ये ठीक है ना। तो ये सब में ओरिजिन एक ही है लेकिन फंक्शन अलग-अलग है। व्हेल में क्या है, स्विमिंग के काम करता है, बैलेंसिंग के काम करता है। बैट में उड़ने के, फ्लाइंग के काम आता है, चीता में दौड़ने के काम आता है, और ह्यूमन में अगला हाथ, ये दो हाथ से हम क्या करते हैं, ये किसी को एक्सप्लेन की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब, one organism has given rise to another, ये गलत जवाब है। ये they perform the same function, function अलग-अलग है, ये गलत हो गया। They share a common ancestor, बिल्कुल सही। ये क्या है, जो एक एंसेस्टर से आए होंगे और सबको अलग-अलग तरह का ज्योग्राफिकल कंडीशन मिला, और जिस तरह का कंडीशन मिला उस तरह से उस लाइन पर में उनका इवोल्यूशन होता चला गया, और इवोल्यूशन होने के वजह से वो एक different species time and space में बन गए। तो ये क्या होगा, They share a common ancestor, ठीक है। एंड बायोकेमिकल सिमिलैरिटीज की बात हम यहाँ पर में नहीं करेंगे। 27, हाँ, 28, analogous organs arise due to, ठीक है, तो ये जो होंगे analogous organ and homologous organ, ये दोनों को डिफरेंस करके जो है सब्जेक्टिव में दो ती-, दो नंबर तीन नंबर तक में भी पूछा जा सकता है। इस दोनों में क्या याद रखना है, तो ये याद रखना है होमोलोगस ऑर्गन जो होगा वो क्या होगा, similar in origin different in function is homologous organ, और इसी का opposite similar in function different in origin, ठीक है। जैसे कहा गया ऑक्टोपस का आई और ह्यूमन हम लोगों का आई, दोनों का आ-, आई जो काम क्या होगा, देखने का ही काम करेगा, लेकिन उसके आई का ओरिजिन और मेरे आई का ओरिजिन अलग-अलग है, तो ये दोनों क्या, लेकिन फंक्शन क्या है, देखने का काम एक ही है, तो ये क्या हो गया, एनालोगस ऑर्गन। और इससे पिछला क्वेश्चन जो देखे थे four limb of cheetah, bat, whale and man, ये क्या हो गया, ओरिजिन सिमिलर लेकिन फंक्शन अलग-अलग, तो ये क्या हो गया, होमोलोगस ऑर्गन। ये आपको 2 से 3 नंबर में पूछा जा सकता है, ठीक है। बहरहाल हम analogous organs arise due to, ये क्या होगा, तो ये होगा ड्यू टू कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, मतलब क्या, डिफरेंट जगह से आ रहा, मतलब डिफरेंट ओरिजिन जो है एक इकोसिस्टम में या एक एरिया में जब आया, ठीक है ना, और पर्टिकुलर इकोसिस्टम में एडजस्ट करने के लिए, एडेप्ट करने के लिए जो अपने में इवोल्यूशन करके बनाया उसको हम क्या कहते हैं, ये कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, ठीक है। तो इसके आंसर कन्वर्जेंट इवोल्यूशन होगा, ठीक है। For the MN blood group system, the frequencies of M and N alleles are 0.7 and 0.3 respectively. The expected frequency of MN blood group bearing organism is likely to be. तो इसके लिए जो है ये फॉर्मूला होते हैं। फॉर्मूला कौन सा फॉर्मूला, तो हार्डी विनबर्ग लॉ का फॉर्मूला है। हार्डी विनबर्ग लॉ का फॉर्मूला क्या है, <coughs> P plus Q whole square is equal to P square plus two P Q plus Q square, ठीक है। और इसका जो है <clears throat> नोट्स में आप लोगों को पूरा एक्सप्लेनेशन दिया गया है किस तरह से। तो पी स्क्वायर एक को अगर पॉइंट सेवन कर लेंगे, ठीक है, दूसरे को, अ, पॉइंट थ्री कर लेंगे तो ये क्या होगा, two into point seven into point three, ठीक है। और इतना का जो जब कर लेंगे तो इसका वैल्यू कितना है यहाँ पर में वन है, ठीक है। तो ये जो अगर कर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, two into point seven into point three, ठीक है, बाय वन इंटू हंड्रेड, ठीक है। अगर इस तरह से अगर हम करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जब हंड्रेड की बात करेंगे तो ये करीब, ए, ओ, सात या इक्कीस दो बयालीस, हाँ ये फोर्टी टू आया क्या, हाँ आ गया, आ गया, आ गया है। ये आंसर इसका जो है एक्सप-, पूरा डिटेल में जो है सो एक्सप्लेनेशन आप लोगों को नोट्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट, हाँ thirty, K V I C is related with, तो यहाँ पर में जो है Indian agricultural research institute and Khadi Vikas, ये दोनों मिल करके जो है ये किससे किया गया, बायोगैस प्रोडक्शन के लिए, ठीक है, ये बायोगैस प्रोडक्शन के लिए। और ये भी आप लोगों को जो है सो थर्टी नंबर का जो क्वेश्चन है पेज वन एटी सिक्स में मिल जाएगा। Thirty one, which of the following is correct order steps in P C R, ये थर्टी वन नंबर क्वेश्चन जो है पेज नंबर दो सौ दो में क्लियर कट फोटो फिगर दिया गया है और उसमें जो है वो क्या सब आ जाता है, तो डीनेचुरेशन, एक्सटेंशन, एनीलिंग, ठीक है। <clears throat> इसमें थर्टी वन में डीनेचुरेशन, एनीलिंग एंड एक्सटेंशन, ये क्लियर कट फोटो दिया गया है, इसमें कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो है statement A, DNA can not pass through cell membrane, बिल्कुल सही है। Reason, DNA is a hydrophobic molecule, ये क्या बात हो गई भैया, ये ध्यान रखेंगे, हाइड्रोफोबिक तो नहीं है, डीएनए जो है वो चार्ज्ड मॉलिक्यूल है, ठीक है ना, और चार्ज्ड पार्टिकल को जो है ये अंदर नहीं लेता, सेल जो है कुछ स्पेशल केस में ही लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चार्ज होने के कारण इसको ये <coughs> नहीं लेगा, और ये जो नहीं लेगा तो यहाँ पर मैं इसके answer statement A and reason R both are correct, गलत हो गया। Statement A and reason R both are correct because R is गलत हो गया, statement A is correct and ये सही है। इसके बाद क्या कहते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन तैंतीस, हाँ, identify the palindromic sequence from the following. Palind-, palindromic sequence के बारे में जो है सो हम लोगों ने देखा है, क्या सब जानते हैं इसके बारे में? तो इसके बारे में पेज नंबर 197 में इस बात को जिक्र किया गया है। क्या जिक्र किया गया है? जो जिक्र किया गया है, जो हम लोग एक पहेली पहले खेलते थे, क्या था, तीन अक्षर का मेरा नाम, उल्टा सीधा एक समान, जैसे नितिन, डालडा, मलयालम, ठीक है, इसको आगे से लिखो पीछे से लिखो, बात क्या होगा, बराबर ही होगा, ठीक है। मलयालम, जलज, तो ये इसका जैसे अगर देखें जलज, ठीक है, इधर से लिखे या इधर से लिखे बराबर ही पड़ेगा। तो ऐसा जो अगर रीडिंग फ्रेम में कोई न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होगा उसको क्या कहते हैं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस कहते हैं। और ये जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होगा इसको जो है सो क्लियर कट एनसीईआरटी में एक ही रहता है, five G A A T T C, five G A A T T C, ठीक है, फाइव टू थ्री जाएगा, ठीक है। और उसका उल्टा जो होगा वो क्या होगा, five G A A T T C, तो इधर क्या होगा, जी टी टी <coughs> ये C T T A A G, ठीक है, इस हिसाब से जो है ये जाएगा। और ये अगर जाएगा तो किस, ये किस में होगा, तो थर्टी थ्री का ये है, ये देख करके क्यों, हाँ थर्टी थ्री बी होंगे, क्लियर है। हाँ ये 197 पेज में इसके रेफरेंस दिख जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, select the correct option for containing the antibiotic resistance gene in E coli cloning vector P B R three twenty two, ठीक है, ये जो है सो वेक्टर का काम कर रहा है, तो यहाँ पर में जो है ये क्या होंगे, select the correct option for containing, हाँ तो इसमें P B R three twenty two, पिछले बार हमने पेज नंबर कहा था एम्पीसिलिन के लिए, टेट्रासाइक्लिन के लिए, उसमें दो एंटीबायोटिक ये रहते हैं, एंड दो एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस जीन होते हैं और दोनों में ही जो है सो दो दो recognition P V one, P, P S T one and और इसमें होगा <coughs> बैन वन, ये रेसिस्टेंस साइट होते हैं, ठीक है। Next question thirty five, which human protein is possessed by transgenic cow milk, इसमें क्लियर कट जो है ये अल्फा, अल्फा लैक्ट एल्बुमिन, अल्फा लैक्ट एल्बुमिन जो है ये रोजी के द्वारा जो है सो बनाया गया, जो 1997 में पहला ट्रांसजेनिक काउ बना था, ठीक है। <clears throat> और ये जो है सो 213 पेज में, 213 नंबर पेज में आप लोगों को दिख जाएगा। 36, which is the example of biopiracy. Biopiracy आजकल तो हम लोग बहुत सारा मोदी जी के राज में पायरेसी की बात, अ, सुनते हैं, जो इंडियन नेवी ने जहाँ तहाँ तहलका मचाया है, मतलब सबको खदेड़ के, तो वो जो है गुंडागर्दी एक तरफ से हुआ। तो बायोपायरेसी, बायोपायरेसी क्या है, जो कोई हमारा इंडिया का, जैसे बासमती राइस जो है सो हमारे इंडिया का है, और कोई अदर कंट्री वाले जो कहे क्या जो इसका पेटेंट बना ले, जो इसमें किसी तरह से छेड़छाड़ करके, और वो कहे जो मैं अपने नाम से बेचूँगा, ये मेरा है, मैंने नया इन्वेंशन या नोवेल्टी किया है, इस तरह का अगर कोई चोरी डकैती करे तो उसको कहते हैं, ये बायोलॉजिकल थिंग के साथ उसको कहा जाता है बायोपायरेसी, ठीक है ना। और ये बायोपायरेसी का जो एग्जाम्पल होगा इसमें आ जाएगा बासमती राइस के साथ 1997 में किया गया था, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट, हाँ, protein alpha 1 antitrypsin is use to treat emphysema. अभी कुछ देर पहले इस आंसर को हम लोगों ने देखा भी था, तो इसी वहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर दिया था, इसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ, 38, the crops engineered for glycophosphate are resistance to, ये जो है इसमें क्लियर कट हर्बिसाइड्स होगा, ठीक है। ग्लाइकोफॉस्फेट का जब बात आएगा तो हर्बिसाइड्स या वीडीसाइड ध्यान रखेंगे, हर्बिसाइड और वीडीसाइड रेसिस्टेंस होंगे। Next, which of the following statement is incorrect for genetically modified plants? इसमें <coughs> इन जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स जो होंगे वो क्या करते हैं, ये increase efficiency of mineral usage by plant, गलत हो गया। इंक्रीज द रिलायंस ऑन के, नहीं, केमिकल का जो है ये नहीं, केमिकल पर के तभी तो जेनेटिकली मॉडिफाइड है, ये नहीं, इसको केमिकल, अ, पेस्टिसाइड का इंक्रीज घटाता है, ठीक है। इनहेंस न्यूट्रिशनल वैल्यू सही है। Made crops tolerant to abiotic stress, ये भी बिल्कुल सही है, जेनेटिकली मॉडिफाई करके इस तरह का वेरिएंट हम लोग बनाते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है, a population has more young individuals compare to the older individuals, what would be the status of the population after some years, ठीक है। तो यहाँ पर में अगर हम पिरामिड बनाएँगे तो पिरामिड में क्या होगा, सबसे नीचे में प्री रिप्रोडक्टिव होगा, रिप्रोडक्टिव एज होगा, एंड सबसे ऊपर होगा पोस्ट रिप्रोडक्टिव, मतलब ये ओल्ड के लिए होगा, ये यह <coughs> मिडिल के लिए होगा, ये चाइल्ड एंड यंग के लिए होगा। तो सबसे अगर इस तरह का जो पिरामिड और स्लोप बने तो ये क्या रहेगा, जो पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और ये इस तरह का पिरामिड आपको 227 नंबर पेज में दिख जाएंगे। तो यहाँ पर मैं इट विल इंक्रीज पॉपुलेशन। हाँ, match STD column 1 to their disease vector column 2 and select correct option, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एड्स, एड्स जो होगा वो किसके लिए, किससे, एचआईवी का हो जाएगा। जेनिटी, <coughs> हाँ, जेनिटल हर्प्स जो होगा ये ह्यूमन पेपिलोमा वायरस हो जाएगा, ठीक है। हाँ, इसी दो से आंसर आ जाएगा। डी वन कहाँ गया, डी वन तो दो में है, ठीक है। सी फोर, ठीक है। हाँ, गोनोरिया, निसीरिया, सिफिलिस, ट्रेपोनिमा, ठीक है। ये मिला दिया है इसी पर में, ये option C A B C D नहीं दिख रहा है, वो देख करके जो है सो हम लोग कर लेंगे, ठीक है। <coughs> ऑप्शन ये तो आ तो गया, हाँ, A two B three C four D one सही है। हाँ हाँ, 42, Multiload 375 is an example of dash type of IUD, ठीक है। तो यहाँ पर मैं, अरे मल्टीलोड 375 ये हम लोगों को ध्यान रखना होगा। इसमें कौन सा आता है, copper T, copper 7 and Multiload 375, ये जो है सो कॉपर रिलीजिंग आईयूडी है, ठीक है। आईयूडी मतलब इंट्रा यूटेराइन डिवाइस। तो ये क्या हो गया, कॉपर रिलीजिंग। 42 का जो है बी होंगे, ठीक है। Next 43, which of the following is not included in barrier method of birth control, ठीक है। Barrier method of birth control में डायाफ्राम जो होगा है, तो लिपस लूप नहीं है, सर्विकल कैप है, वॉल्ट है, ठीक है। ये लिपस लूप जो है ये नॉन मेडिकेटेड है, नॉन मेडिकेटेड आईयूडी में ये आ जाते हैं, ठीक है। 43 के बाद जो है सो नेक्स्ट होगा, which option is correct for the name and function of the region labeled X and Y in given diagram, ठीक है। तो X Y, अरे वाह, X, X जो होगा ये prostate gland and seminal vesicle, ये क्या हो जाएगा, प्रोस्टेट ग्लैंड and seminal vesicle. ये फिगर जो है सो आप लोगों को एनसीईआरटी में भी जो है वो दिख जाएगा, कितने 43 नंबर पेज पे, ठीक है। तो इस हिसाब से इसका आंसर कर लेंगे, ठीक है। Next 44, 45, what happens during fertilization in humans after many sperms reach close to the ovum? कुछ नहीं होगा, जाएगा तो एक ही, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो है क्या, secretion of acrosome helps one sperm to enter cytoplasm of ovum through zona pellucida, सही है। All sperm except the one nearest to the ovum loss their tails, गलत। सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा, अरे यार, only two sperms nearest the ovum penetrate, हाँ तो ये आंसर 45 का ये, ठीक है। 45 के बाद जो है सो नेक्स्ट हम लोगों को जो ये 51 पेज में दिख जाएंगे इसके ये detail. 46, in water hyacinth and water lily the pollination is carried out by which agent? तो फिर ये पॉलिनेशन टॉपिक में आप लोगों को ये दिख जाएगा। तो वाटर हाइसिंथ का क्या होता है, इसके बच्चे ध्यान जो रखना है, जो इसके जो फ्लावर होते हैं ये वाटर सरफेस से एबव होते हैं, और वाटर सरफेस से एबव हो जाने के कारण इसमें क्या होता है, क्लियर कट लिखा हुआ है, जो ये इंसेक्ट जो है, इंसेक्ट और विंड के थ्रू भी जो है सो इसमें पॉलिनेशन होंगे, ठीक है। तो यहाँ जो होंगे तो ये 47, in black pepper remnants of nucellus persistent is known as, ये पेरिस्पर्म, शुरू में ये क्वेश्चन आया था तो ये दोबारा, हाँ। Next primary endosperm nucleus is, ये हम लोगों को पता है, जब आएगा कौन, ए, ये पॉलन ग्रेन से जो <coughs> मेल प्रोन्यूक्लियाई आएगा तो ये मेल प्रोन्यूक्लियाई जो क्या करेगा, ये इसके साथ सेंट्रल सेल के साथ मिलेगा तो वो वहाँ पर में ट्रिप्लॉइड बन जाते हैं, ठीक है ना। और ये क्यों, क्योंकि सेंट्रल सेल जो होते हैं उसमें दो सेट होते हैं, ठीक है, और ये एक तीसरा सेट आ गया पॉलन ग्रेन वाला, तो ये ट्रिप्लॉइड होगा।
Next, the entry of oxygen and water into the seed during germination is facilitated by, ये माइक्रोपाइलर रीजन से जो है ये रेस्पिरेशन जो है ये अंजाम दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर में सीड कोट नहीं होगा, इंटेग्यूमेंट ये दोनों जो है सो वो क्या रहेगा, रॉक सॉलिड रहता है जिसके थ्रू एंट्री नहीं लिया जा सकता। एंड हाइलम जो है वो एक स्कार मार्क है जिसके थ्रू जो है ये प्लासेंटा से अटैच रहते हैं सीड ओव्यूल, ठीक है। इसीलिए आंसर इसका क्या होगा, micropyle. Question number 50, identify the incorrect statement related to pollination, ठीक है। Incorrect statement related to pollination, flowers produce foul odours to attract flies and beetle, बिल्कुल टू गेट, हाँ ये एक चीज ध्यान रखेंगे हम लोग, फ्लाइज एंड बीटल्स जो है, फ्लाइज एंड बीटल्स जो है ये फॉल स्मेल जैसे रेफ्लेसिया हो गया, इसी सब तरह के प्लांट को जो है सो पॉलिनेशन करवाता है, ठीक है। इनकरेक्ट, तो ये तो राइट स्टेटमेंट हो गया। हाँ हाँ, moths and butterflies are the most dominant pollinating agent among insects, ये गलत हो गया, ठीक है। Pollination by water is quite rare in flowering plant, बिल्कुल सही है, एनसीईआरटी की लाइन है। Pollination by wind is more common amongst abiotic pollination, ये भी कॉमन <coughs> लाइन है एनसीईआरटी का, ये तो हो ही गया, ये भी लाइन है। तो ये आंसर इसका इनकरेक्ट पूछ रहा है, तो इनकरेक्ट में ये आएंगे। Question number 51, which of the following statement are true? Statements are true. P, Papaver is having multicarpellary syncarpous pistil, सही है। Endothecium provides nourishment to the microspore mother cell, ये गलत होगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि इसमें जो है, अ, चार लेयर होते हैं, कौन? <coughs> Epidermis, endothecium, middle layer, tapetum. Tapetum जो है वो नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, ठीक है। बाकी के जो तीन होते हैं वो प्रोटेक्शन देता है, ठीक है। Next, Commelina has chasmogamous and क्लिस्टोगेमस फ्लावर सही है, कोमेलिना, वियोला, ऑक्जेलिस, ठीक है, ये तीनों में जो होते हैं ये तीनों तरह के फ्लावर, ये चैजमोगेमस एंड क्लिस्टोगेमस दोनों फ्लावर होते हैं। चैजमोगेमस फ्लावर क्या होता है, जो फ्लावर क्लोज रहे, ठीक है, सॉरी जो फ्लावर ओपन रहेगा that one is chasmogamous and cleistogamous जो होगा वो फ्लावर क्लोज रहेगा। इस तो वो फ्लावर तरह के फ्लावर में सेल्फ पॉलिनेशन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं स्टेटमेंट पी, हाँ, फिर स्टेटमेंट तीन, हाँ क्यू जो है वो गलत है, हाँ Q, both are Q, P and Q both, both are true. तीन state Commelina P and R are correct होगा, sorry statement P and R both are true, ये सही है, ठीक। Next 52, which of the following, which of the following is the correct option for figure given below? ये जो है सो क्लियर कट फिगर है कहाँ का, ये एनसीईआरटी में फिगर दिया है। तो अभी हमने कुछ देर पहले कहा था जो आउटर मोस्ट लेयर एपिडर्मिस होगा, एपिडर्मिस के बाद जो होगा ये एपिडर्मिस, एपिडर्मिस के बाद एंडोथेसियम, मिडिल लेयर एंड टैप्टम, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो फ-, इस हिसाब से अगर देखा जाए तो कौन सा सही आ रहा है, epidermis, first epidermis, second endothecium, third middle layer, fourth tapetum, ये सही है। Next 53, pollen grains in dash are long and ribbon like. यहाँ पर में जो हम लोगों को देखना है क्या, जो कौन सा प्लांट ये जो है इसमें नेचुरल है, लॉजिक लगाना है क्या, जो किसको जो है सो ये रिबन लाइक लॉन्ग होगा, तो ये लॉन्ग एंड रिबन लाइक होने से क्या होगा, पॉलिनेशन में हेल्प होगा। तो अब जरा सोचिए, अगर एक ही फ्लावर में दोनों पॉलन ग्रेन एंड, uh, ये स्टिग्मा हो, मतलब ओवरी फीमेल पार्ट हो, तो तुरंत आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। जब एयर के थ्रू अगर पॉलिनेशन करना हो तो वे भी होना चाहिए, हल्का होना चाहिए, ज़्यादा नंबर में होना चाहिए, जो वो होता है। और जब वाटर के अंदर जो होगा, तो जब वाटर के अंदर सबमर्ज जो, जो होगा तो वो उसमें क्या होगा, उसमें जो है वो लॉन्ग एंड रिबन लाइक होना चाहिए, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, ये सबमर्ज्ड प्लांट इन चारों में से कौन है, ये दोनों जो है सो टेरेस्ट्रियल है, ये ए और डी एक्वेटिक है। एक्वेटिक में जो है सो सी ग्रास जो है वो क्या है, सबमर्ज्ड है। सबमर्ज से मतलब क्या है, पानी के अंदर होंगे, ठीक है। तो 53 का जो आंसर होंगे वो डी होंगे। 54, what is the fate of the male gamete discharge in synergid. अब सिनर्जिड में जब माइक्रोपाइलर एंड पर में जब आते हैं, कौन <clears throat> pollen tube आते हैं और सिनर्जिड से जब उनका कोलिजन होता है तो फिर क्या होगा, उसमें से न्यूक्लियस निकालते हैं, जो मे-, मेल जर्म सेल जो है वो निकालते हैं। वो निकालने के बाद जो है वहाँ पर में पहला जो है वो एग से और दूसरा सेंट्रल सेल से जो है वो क्या करेंगे, ए, फर्टिलाइज करेंगे। तो पहला फर्टिलाइज करेंगे तो वो क्या होगा, one fuses with the egg, other fuses with synergid nucleus, गलत हो गया। One fuses with the egg and other fuses with central cell nucleus, ये सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट 54 के बाद 55, a dioecious, a dioecious flowering plant prevents both, क्या सब करेगा, डायोसियस होगा जो मतलब क्या, जो male flower and female flower होंगे। तो male flower and female flower जिसके अलग अलग होंगे, जैसे पपाया हो गया तो ये क्या करेगा, तो पपाया में self fertilization and self pollination and cross pollination, तो सेल्फ पॉलिनेशन नहीं हो सकता इसमें, ठीक है। अ, हाँ, ऑटोगेमी एंड जिटेनोगेमी जो है ये नहीं होंगे, geitonogamy and cross pollination, cleistogamy नहीं, ठीक है। तो इस हिसाब से डायोसियस में क्या हो जा, डायोसियस में क्या होगा, जब भी होगा वो क्रॉस पॉलिनेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये क्रॉस पॉलिनेशन जो है ये सही आ रहा है इसका। उसके बाद सेल्फ पॉलिनेशन क्या की, सेल्फ पॉलिनेशन की जो बात हम करेंगे वो इसमें नहीं होगा, क्योंकि इसके जो है सो प्लांट ही टोटली डिफरेंट है। क्लियर है? जब प्लांट ही डिफरेंट है तो फिर क्या होगा, उसके male plant and female plant अलग अलग होंगे। तो इस लिहाज से अगर देखेंगे तो ऑटोगेमी एंड गिटेनोगेमी, ये एनसीईआरटी जो है ये क्या कहता है, उसमें एक लाइन है जो ये जो होते हैं इस टाइप के प्लांट होते हैं, ये इस दोनों को क्या करते हैं, अवॉइड करते हैं 55 के। ठीक है, ये 31 नंबर पेज पर में एनसीईआरटी में इसको मेंशन किया गया है, लाइन दिया गया है। ठीक है, 56, intensely lactating mothers do not generally conceive due to, यहाँ पर में क्या होगा, तो नेचुरल मेथड में जो होते हैं प्रिवेंशन किसके, प्रेगनेंसी के, तो उसमें कहा जाता है क्या, जब बर्थ होने के बाद, पार्चुरिशन के बाद करीब छः महीना तक ऐसा होता है, एमेनोरिया स्टेज होते हैं। एमेनोरिया स्टेज से मतलब क्या है, वहाँ पर में कोई मेंस्ट्रुएशन साइकिल नहीं होता, मेंस्ट्रुएशन साइकिल नहीं होगा मतलब एग रिलीज नहीं होगा, एग रिलीज नहीं होगा तो फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगा, और फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो कंसीव नहीं करेंगे, और कंसीव नहीं करेंगे तो ये क्या होगा, ये किसके कारण होगा, सप्रेशन ऑफ गोनाडोट्रोपिन्स। ठीक है, next question, the method of directly injecting a sperm into ovum is assist in assisted reproductive technology. हमने पहले शुरू में भी इस तरह का क्वेश्चन आया था। <coughs> ठीक है, तो ये डायरेक्ट इंजेक्ट किया जाता है ओवा में स्पर्म को माइक्रोपिपेट के हेल्प से। नेक्स्ट जो हो जाएगा वो क्या है, 58, हाँ, sterilization technique are generally foolproof methods of contraception with least side effects, yet this is the last option for couples because <coughs> क्योंकि ये जो होते हैं ये परमानेंट मेथड है, मतलब कोई रिवर्सल का चांस नहीं। अगर किसी को एक्सीडेंट हो जाए या कोई किसी कारण से अगर उसके पास एक ही सिंगल चाइल्ड था वो ख़त्म हो गया, वो दोबारा से अगर करना चाहे जो फैमिली प्लानिंग और न्यू बच्चे, तो वो नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें रिवर्सल का चांस जो है वो मिनिमम होते हैं। ठीक है, और इस सब के अलावा इसके बारे में क्या है, कुछ मिसकंसेप्शन भी है जो <clears throat> ये दोबारा जो है सो नहीं कुछ हो सकता, मतलब कंसीव नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये जो है <clears throat> इसमें क्या क्या, इट इज ऑलमोस्ट इरिवर्सिबल, सही है।
Of the misconception it will reduce sexual, ये गलत बात। हाँ, इट इज सर्जिकल प्रोसीजर सही है। Of lack of sufficient facilities anime नहीं, ये अब ऐसा भी नहीं रहा। तो नेक्स्ट क्या करेंगे, इट इज ऑलमोस्ट इरिवर्सिबल, ठीक है। हाँ, choose the correct option, correct option में ये ऑप्शन सही है। कौन कौन सा है ऑप्शन? हाँ, of the misconception that will it reduce sexual, हाँ ये मिसकंसेप्शन की बात हमने कहा था। Of the misconception that it will reduce sexual urge, it is a surgical procedure सही है। Of lack of sufficient facilities in many parts of the country, तो इस तरह से ये चार option. Fifty nine, choose the correct statement regarding the GIFT procedure. GIFT procedure से मतलब क्या हुआ? जायगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर। जायगोट मतलब क्या? आईवीएफ टेक्नोलॉजी के तहत यहाँ पर में लैब में जो है फर्टिलाइजेशन कराया जाएगा। फर्टिलाइजेशन कराने के बाद लैब, लैब में फर्टिलाइजेशन कराने के बाद उसको जो है सो ट्रांसफ़र किया जाता है, या तो सरोगेट मदर में या सेल्फ के सेल्फ मदर जो रहेगा ओरिजिनल मदर उसमें कराया जाएगा, ठीक है। तो ये जिफ्ट है, तो जिफ्ट में क्या सब किया जाएगा? <clears throat> ये ova collected from female donor and transfer to the fallopian tube to facilitate zygote formation. नहीं, जायगोट फॉर्मेशन किसमें होगा? बॉडी के बाहर होगा। Zygote is collected from a female donor and transfer to fallopian tube या any other person, other surrogate mother, ये सही है। Zygote is collected from a female donor and transfer to the uterus, गलत है। ये ova collected from a female donor and transfer, ova की बात नहीं करेंगे, ठीक। कहाँ? हम्म, हाँ, फिफ्टी नाइन, ठीक है, ओवा कलेक्टेड। तो इस तरह से जो हम बात करेंगे तो 59 के जो आंसर आ जाएंगे वो क्या हो जाएंगे? B. 60. Diaphragms are contraceptive devices used by the females. Choose the correct option from the statements given below. ये क्या है? फिजिकल बैरियर का जो है ये क्या कर <clears throat> किया जाता है, ये यूज किया जाता है फीमेल के बॉडी में जो है ये एडजस्ट किया जाता है, ठीक है, और ये प्रिवेंट करता है स्पर्म एंड ओवा के, ए, मीटिंग को, ठीक है। तो इसके जो आंसर होंगे वो They are introduced in the uterus, they are placed to cover the cervical region, सही है। They act as physical barrier for sperm entry, सही है, ठीक है, हाँ। They act as spermicidal agent, गलत हो गया, ठीक है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो टू एंड थ्री सही है, two and three. Sixty one, Gauss principle of competitive exclusion states that. Gauss principle जो है <coughs> ये क्या कहता है, ये कहता है जो अगर दो एक किसी इकोसिस्टम में या कहीं पर में दो आपस में कंपटीशन करने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं तो वो परमानेंटली और इंडिपेंडेंटली अनवरत लास्ट तक जो है सो क्या रह सकते हैं। तो ये कहता है जो ये इंडिपेंडेंटली नहीं रह सकते, नहीं रह सकते, इसी यही जो है ये गॉस प्रिंसिपल है। ये दो नंबर में जो है इसको पूछ दिया जाता है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखेंगे और ये जो ध्यान रखेंगे तो इसमें कौन सा हो जाता है, no two species can occupy the same niche indefinitely for the same limited, एक ही रिसोर्स के लिए, बिल्कुल सही है। तो ये एक सही, ये ठीक है। Sixty two, Meloidogyne incognita infects the root of which plant and causes a great reduction in yield. ये तो सिंपल है, जो टोबैको इसमें होगा, टोबैको माइक्रो और <coughs> माइक्रो ऑर्गेनिज्म वाला जो है चैप्टर, उसमें हम लोगों को ये चीज़ दिखता है कितना दो सौ नौ नंबर के पेज में आप लोगों को ये चीज़ दिख जाएगा, ठीक है। Sixty three, the human protein used for treatment of emphysema is alpha one antitrypsin. ये कई बार हम लोगों ने अभी इसका जिक्र कर लिया, ये देख लेना है, ये तीसरी बार आया है ये क्वेश्चन। हाँ, sixty four, which of the following can be used as a bio control agent in treatment of plant diseases. इसका जो है सो ट्राइकोडर्मा की बात किया जाता है, जो रूट इकोसिस्टम में ये होते हैं और इसका जो है सो यूटिलाइज किया जाता है किसके लिए, नेचुरल बायो कंट्रोल एजेंट के रूप में इसका उपयोग होता है। और ये आप लोगों को ये हाईलाइट करके एनसीईआरटी में नहीं दिया गया, जनरली जो है सो लाइन में दिया गया है, इसको थोड़ा शिद्दत से देखना पड़ेगा। एक सौ सत्तासी नंबर पेज एनसीईआरटी में आपको दिख जाएंगे, ठीक है। Sixty five, match the following columns and select the correct option. इसमें बीटी कॉटन, बीटी कॉटन जो है सो किसके लिए है, ये बैसिलस थुरिंजिएंसिस, बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है। आरएनए इंटरफेरेंस, ये <coughs> PCR, PCR detection of HIV, ठीक है। हाँ, ये जो है सो जीन थेरेपी में यूज किया गया, सब एनसीईआरटी में है। ये सेल्यूलर डिफेंस, ठीक है। और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये भी 209 पेज एनसीईआरटी में ये सारे डी के बारे में 209, 10, 11, 12 में जो है इसके बारे में टोटल डिटेल दिया गया। तो ये जो है सो इस हिसाब से अगर मिलाएं तो ए का फोर, ए का फोर, तब तो यही आएगा। हम्म, 66, which of the following statement is not correct? क्या कहा पूछ रहा है, जो नोट करेक्ट की बात कर रहा है। The pro insulin has an extra peptide called C peptide. अगर हम बायो, ये बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन के चैप्टर से होगा, ठीक है। जो नेचुरल कंडीशन जो होता है, जो हम लोगों के बॉडी में जो रहेगा, जिसमें बायोटेक्नोलॉजी का यूज नहीं होता, उसमें प्री प्रो इंसुलिन की जब बात होती है तब एक एक्स्ट्रा होता है, प्रो इंसुलिन में एक्स्ट्रा नहीं होता। The functional insulin has A and B chains linked together by hydrogen bond, नहीं, डाइसल्फाइड बॉन्ड से ये अटैच होते हैं, ठीक है। C, genetically engineered insulin is produced in E coli, ठीक है, जेनेटिकली इंजीनियर्ड, हाँ ये है। In man insulin is synthesized as pro insulin, pre pro insulin, फिर प्रो इंसुलिन, फिर इंसुलिन जो है ये बनते हैं। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये क्या हो गया, नोट करेक्ट की बात आ गई। तो the functional insulin has A and B chains linked together by hydrogen bond. ये देखेंगे ये जो है सो हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होगा, ये क्या होगा, यहाँ पर मैं कहना चाहिए डाइसल्फाइड बॉन्ड जो होता तो सही होता, ठीक है। 67, in recombinant DNA technology which dye is used to stain the separated DNA fragments which can be visualized by exposure. अरे इथिडियम ब्रोमाइड कहीं होगा, हाँ ये इथिडियम ब्रोमाइड जिसके कारण ऑरेंज कलर जो है वो दिखते हैं। Next question 68, which first restriction endonuclease was isolated and characterized. तो फर्स्ट की जब बात आ रहेगी तो क्लियर कट किस में होगा, हिंद टू। ये जो <coughs> हिंद टू 195 पेज नंबर में इसका आपको लेंग क्लियर कट सिंगल सेंटेंस में लिखा हुआ है, ठीक है। <coughs> Which of the following is palindromic nucleotide sequence, अभी हम लोगों ने कहा था उल्टा सीधा एक समान G A A T T C, और G A A T T C वाला जो होगा उसका 5 के तरफ जी होगा एंड, अ, 3 के तरफ सी होगा, तो five G A A T T C इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये कौन सा <coughs> आ जाएगा इसमें five G A A T T C G A A, ये थोड़ा सा यहाँ पर मैं गलत हो गया, G A A T T C ये सही होगा, ठीक है, ये G A A T T C, ठीक है। इस, इस next 70, which are the restriction sites on tet-, tetracycline resistance gene in vector P, ये तीसरा क्वेश्चन आ रहा है किसमें, P B R three twenty two में, ठीक है। तो ये जो पी बी आर <coughs> तो इसमें बैम एच वन, ये डायरेक्ट वही फिगर की जो बात कर रहा था पेज में, तो उसको आप लोग देखेंगे, ध्यान रखेंगे, उससे बहुत क्वेश्चन बनते हैं। तो इसमें जो आंसर आ जाएँगे वो कौन सा हो जाएगा, एंड पेज नंबर 199 शायद मैंने कहा था, ठीक है, हाँ, ए, six seventy one, choose the proper option for the true and false from the given statement, ठीक है। Analogous organs, analogous organs wings of insects and birds, ये एनालोगस ऑर्गन जो है ये पहला, ये क्या है, एनालोगस ऑर्गन ट्रू है। वेस्टिजियल ऑर्गन, वेस्टिजियल ऑर्गन क्या मतलब, पहले हमारे किसी एंसेस्टर में ये यूज का चीज़ था, अब हम लोगों में कोई यूज का चीज़ नहीं है, ठीक है। जैसे हम लोगों में विजडम टीथ हो जाता है, टेल होता है, बियर्ड हो जाता है, <clears throat> बॉडी हेयर हो जाता है, ठीक है, ये सब वेस्टिजियल, अपेंडिक्स हो जाता है। तो vestigial organ, appendix and wisdom teeth, ये भी जो है सो क्या है, ए, ट्रू है। Homologous organ for limbs of human, bird and whale, हमने क्या कहा था उस समय, ह्यूमन, चीता, व्हेल एंड बैट की बात करा था, इसमें बर्ड आ गया इसीलिए ये गलत हो गया, ठीक है। Connecting link Pisces and reptiles, ये क्या बात हुई, ये गलत हो गया। तो ये जो है सो क्या होगा, टी टी एफ एफ, ठीक है। तो ये इस हम्म, 71 का बी आ जाएगा, ठीक है। Next, which molecule is very important for construction of life, ठीक है, इसमें कोई कहने की बात नहीं है, डीएनए न्यूक्लियोप्रोटीन का बना होता है। हाँ, 73, number of genes present in chromosome 1 and Y chromosome. Y chromosome में HGP, human genome project, molecular basis of inheritance chapter का जो है <coughs> सेकेंड लास्ट टॉपिक है, उसमें जो है उनतीस, twenty nine hundred sixty eight and two thirty one gene, ठीक है। हाँ, तो ये 73 का जो होगा वो क्या होगा, बी होगा। 74 number, label X and Y in the given diagram, ठीक है। एक्स जो हो गया वो क्या हो जाता है, ये हैवी चेन हो जाता है, ये लाइट चेन होता है, ठीक है। तो एक्स क्या हो जाएगा, हैवी चेन हो जाएगा, एंड वाई क्या हो जाएगा, तो वाई में जो है ये इधर वाला जो होगा वो लाइट चेन होगा। <coughs> एंड लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ ध्यान रखने वाला है, जो ये जो पोजीशन है ये एंटीजन बाइंडिंग साइट है, ये क्या है, एंटीजन बाइंडिंग साइट। और यहाँ पर मैं वाई जो, जो पर में एक एरो अगर इधर वाला रहता तब तो हम लाइट चेन कहते, लेकिन ये दोनों तरफ से लिया है तो ये क्या हो गया, एंटीजन बाइंडिंग साइट। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये क्या हो जाएंगे, ये आंसर आएंगे, ठीक है। Next, so match the columns properly, physical barrier, physiological barrier, cellular barrier, cytoplasm. हाँ, फिर ये जो है बात हम करते हैं, किसकी बात करते हैं, इम्यूनिटी की। इम्यूनिटी की बात करते हैं तो फिजिकल बैरियर में क्या-क्या सब आता है, टीयर्स आ जाता है, स्किन आ जाता है, स्किन आ जाता है, टीयर तो स्किन आ गया किसमें, फिजिकल बैरियर में आ गया। फिजियोलॉजिकल बैरियर में हमारे बॉडी का जो फिजियोलॉजी है जिसके कारण क्या होता है, जो हमको सिक्योरिटी और सेफ्टी मिलता है, तो वो टीयर्स आ जाएंगे। सेल्यूलर बैरियर तो ल्यूकोसाइट एंड पीएमएनएल, ये जो तो पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर, ये जो होते हैं सेल्यूलर बैरियर ल्यूकोसाइट्स हो जाते हैं, एंड साइटोप्लाज्मिक बैरियर में इंटरफेरॉन होते हैं, ठीक है। इस लिहाज से फर्स्ट क्यू हाँ, ये है, सेकेंड एस नहीं, फर्स्ट क्यू, हाँ ये।
Question number 76, the capacity to generate a whole plant from any cell और एक्सप्लांट इज कॉल्ड एज। तो यहाँ पर मैं ये बिल्कुल क्लियर कट लाइन है, एक्स प्लांट, ये एक्स प्लांट से मतलब क्या हो गया, कोई भी प्लांट का पार्ट, कोई भी प्लांट का पार्ट डेड हो या लाइव हो, ठीक है ना, कहीं से भी ले और उसको लेबोरेटरी में डिफरेंट हार्मोन और एक पर्टिकुलर रेशियो में जो है सो केमिकल का बैलेंस करके रखा जाए और हार्मोन के साथ दिया जाए तो वो एक पूरा प्लांट में बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर में जो देखेंगे बुक में तो वहाँ टोटी पोटेंसी दिया जाता है। टोटी पोटेंसी का मतलब क्या होता है, टोटल पावर ऑफ रीजनरेशन को टोटी पोटेंसी कहा जाता है, ठीक है। The capacity to generate a whole plant from any cell और explant is called totipotency, ठीक है। <coughs> सेवेंटी सिक्स, 76 के बाद जो है ये 76 आपको 177 पेज में जो मैंने केमिकल सॉल्यूशन की बात करा था वो भी दिख जाएगा और ये, ए, लाइन भी मिलेगा और उसमें ये बोल्ड में लिखा होगा, ठीक है। Next 77, single step large mutation means saltation, ठीक है। ह्यूगो डिवरीज का जो प्रिंसिपल है उसके लिए इस बात को किया गया है, ठीक है। ये 135 पेज इवोल्यूशन, ठीक है। 78 cry one A B gene controls, तो क-, ये बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन वाले चैप्टर में है। तो ये ब-, वहाँ पर जो ये हम लोगों को दिखता पेज नंबर 209 में, वहाँ पर में क्या रहता है, जो द-, क्राई को जो है सो 3 बार यूज किया गया है, cry one A B, cry, cry one A C and cry one A, cry two A B, ये दोनों जो है कॉटन बॉलवर्म को कंट्रोल करता है, जबकि cry one A B gene controls <coughs> ये जो होगा वो कॉर्न बोरर, ठीक है, इसको कंट्रोल करेगा, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ 79, choose related option, Aspergillus niger, acetic acid, शुरू में कहा था साइट्रिक एसिड होगा, ये गलत हो गया। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, हाँ ये तो सही। बी में क्या है, एसिड, एसिटोबैक्टर एसिटी, एसिटिक एसिड, ये गलत है। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ये ब्यूटाइरिक एसिड, ये सही है। Choose related option.
80, free living fungus Trichoderma is useful for killing insect, गलत है। एज ए बायो, कुछ देर पहले ही हम लोगों ने इसकी बात करा था, as a bio control agents of plant disease, ठीक है। 81, which one of the following is incompatible for physical barrier of innate immunity, ठीक है। Which of the following is incompatible for physical barrier, जो फिजिकल बैरियर के साथ कंपैटिबल नहीं होगा, तो वहाँ पर मैं जो बात करेंगे हम क्या क-, <coughs> ये सब जो है ये म्यूकस को कोटिंग जो है ये, ए, है फिजिकल बैरियर में स्किन के बारे में कहा है, सलाइवा इन मैथ, ये इन तीनों की जो बात है वो एनसीईआरटी में किया गया, ठीक है। हाँ, सलाइवा इन नहीं, सलाइवा की बात नहीं किया जाता। यहाँ पर भी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इसका म्यूकस कोटिंग होती है जिसके कारण जो है वो, अ, कंपैटिबल होता है, लेकिन सलाइवा का उसमें कोई इस तरह की बातें नहीं होती। Next 82, for which of the following disease the variety of chillies Pusa Sadabahar have the resistance, ठीक है। हाँ, इसमें लीफ कर्ल का होना चाहिए। ये 174 पेज में आपको एक टेबल दिया जाएगा, उस टेबल में इसके बारे में ए, रहता है स-, सबके बारे में। तो लीफ कर्ल, पूसा सदाबहार, चिली मिर्ची का जो है ये एक टाइप होते हैं, ठीक है। और ये जो टेबल है, ये दोनों पेज में जो टेबल है उस टेबल से, और ये दोनों ही पेज इंपॉर्टेंट हैं, इससे question, अ, one line, अ, one line subjective question इससे खूब बनते हैं, ठीक है। हाँ, माइकोराइजा, माइकोराइजा जो होगा वो क्या हो, <coughs> होगा, तो ये mycorrhiza represent the symbiotic association of many members of genus Glomus and plant, बिल्कुल सही है। Represents the symbiotic association of blue green alga and plant, गलत। Represents the symbiotic association of cyanobacteria, 83। तो इसका जो है पहला ही सही है, माइकोराइजा। इसके बारे में भी जो है ये एट्टी, वन एटी एट पेज में आपको, अ, सेकंड पारा में इसकी बात की गई है, ये दिख जाएगा, ठीक है। 84, which of the following facility is not present in bioreactors? Foam control system होगा, टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम होगा, सैंपलिंग पोर्ट होगा, नो, प्रिजर्वेटिव का यूज वहां पर में नहीं किया जाता।
85, analyse the validity of following statement for desert plants. ये डेजर्ट प्लांट्स में जो है वो क्या सब, many desert plants have a thick cuticle on their leaf surface, सही है। Their stomata arranged in deep pit, sunken stomata कहा जाता है, ये भी सही है। Many plants have a special photosynthetic pathway, सही है। Many plants modify their stem into spines, ये गलत है। टू रिड्यूस, नहीं, स्टेम को नहीं लीफ को स्पाइन में कन्वर्ट करता है, ये गलत हो गया, ठीक है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो ये किस में आ जाता है, <clears throat> 1 2 and 3 are correct. कौन सा 1 2 एंड 3 are correct. 86, which of the following chain is not present in mature insulin? Simple, C peptide, A और बी ही होते हैं, दो ही पेप्टाइड को एलिस लिलिस जो बनाया था, दो अलग अलग, ठीक है। हाँ, identify the X Y Z in the model of phosphorus cycle in terrestrial ecosystem. ये बिल्कुल आपके जो है सो बुक में ये फिगर दिया गया है, ठीक है। और ये जो बुक में फिगर दिया गया है तो इसमें क्या कहा जाता है, X rock mineral soil solution, soil solution से डेट्रिटस होगा, डेट्रिटस से कंज्यूमर होगा, ठीक है। और डेट्रिटस किससे बनेगा, प्रोड्यूसर का जो लीटर फॉल करेगा उससे बनेगा। तो एक्स जो है वो डेट्रिटस हो गया, ठीक है। दूसरा वाई रॉक मिनरल का क्या होगा, वेदरिंग। वेदरिंग मतलब क्या, by the time air water बरसात सब होने से जो है वो टूटता है, टूटते टूटते सॉइल सॉल्यूशन बनता है, तो वे इसको वेदरिंग कहेंगे। और तीसरा जो है अपटेक होगा, सॉइल सॉल्यूशन को अपटेक प्रोड्यूसर कर लेता है और कुछ जो है वो रन ऑफ हो जाता है। तो यहाँ पर मैं एक्स बोले तो डेट्रिटस, वाई बोले तो वेदरिंग एंड जेड बोले तो रन ऑफ। वेदरिंग नहीं, गलत हो गया, एक्स में डेट्रिटस रन ऑफ होगा। हाँ, 88, statement A, greater biological diversity is observed, greater biological diversity is observed in tropical region, बिल्कुल सही है। इक्वेटर के पास सबसे ज़्यादा जो है वो क्या होंगे, डाइवर्सिटी होंगे, बायोडाइवर्सिटी। एंड दूसरा reason, tropical environment are more seasonal and relatively less constant, गलत। ये जो है सो हमेशा राउंड द ईयर ये जो होते हैं ये कांस्टेंट होते हैं, तो ए सही हो गया और आर गलत हो गया। तो ये जो सही और गलत है तो यहाँ पर मैं कौन ये करता है, ए सही एंड आर इनकरेक्ट। हाँ, give the combined relative contribution of N two O and C O two green house gases to total global warming. ठीक है, यहाँ पर मैं <coughs> जो करीब ग्लोबल वार्मिंग में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन जो है वो किसका रहता है, सी ओ टू का सिक्सटी परसेंट होता है। ठीक है, एंड क्लोरोफ्लोरोकार्बन और ए, ये ए, क्लोरोफ्लो एंड इसके अदर गैसेज जो है, जो दो मेजर गैसेज जो है उनको मिला करके हो जाते हैं कितना, करीब थर्टी फोर परसेंट। और N T O six, yes sixty plus six, sixty six, हाँ ninety. Which of the following animal exhibit menstrual cycle? तो मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो कौन कौन, ह्यूमन, एप्स, ह्यूमन एप्स और प्रीमेट में जो है यही करते हैं। ठीक है, तो एप्स इसमें आ गया, ह्यूमन भी आते हैं, तो ये इसके आंसर यहाँ पर में। ठीक है, 91 में जो होगा ये क्या होगा, in in which interaction only one species is benefited, in which interaction only one species is benefited. ये देखिए म्यूचुअलिज्म में बोथ होता है, पैरासाइटिज्म एंड प्रीडेशन में जो है एक को बेनिफिट होता है दूसरे को घाटा होता है। ठीक है, कंपटीशन में दोनों को घाटा होता है, एमेंसलिज्म में एक को घाटा होता है एक को कुछ नहीं। ठीक है, तो only one species is benefited, तो यहाँ पर में 91 का जो होगा वो सी होंगे। 92 following breeds many times during their lifetime except, uh, birds, mammals, amphibians, ये क्या है, following breeds many times during their lifetime except bird many time अपने लाइफ टाइम में ब्रीड करता है, मैमल मेनी टाइम करता है, एम्फीबियन मेनी टाइम करता है, लेकिन पैसिफिक सैल्मन फिश के साथ एक दिक्कत है, ये क्या होते हैं जो रहते तो हैं मेराइन वाटर में, लेकिन इनको रिप्रोडक्शन करने के लिए कहाँ आना पड़ता है, फ्रेश वाटर में। फ्रेश वाटर में जब स्पॉनिंग कर देते हैं तो स्पॉनिंग के बाद, रिप्रोडक्शन के बाद वो एग ले कर दे करने के बाद फीमेल का वहीं पर में डेथ हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर में क्या होगा, salt balance of the body जो है डैमेज होने के कारण फीमेल का डेथ हो जाता है। लेकिन जो ये एग ले करते हैं वो स्पॉन जो होते हैं वो स्पॉन क्या करते हैं, लार्वा बन करके और धीरे water against the current move करके समंदर में जाते हैं मेटामॉर्फोसिस करके, और वो एडल्ट ला, लाइफ टाइम जो है सो मेराइन में रह, वाटर में रहते हैं। और फिर जब वो मैच्योर होते हैं तो रिप्रोडक्शन करके फिर से वो इधर के तरफ आते हैं फ्रेश वाटर के तरफ, और फिर से उसका डेथ हो जाता है। तो यहाँ पर मैं पैसिफिक सैल्मन फिश का जो है ये अपने लाइफ में एक ही बार कर पाते हो। वैसे प्लांट में भी आप लोगों ने सुना होगा किसका, बैम्बूसा टूल्डा, बैम्बू ट्री जो है सो अपने लाइफ में एक ही बार रिप्रोडक्शन करती है। ठीक है, next, when the number of immigration and births is more than immigration, अरे एमिग्रेशन, ये एक जो होगा पहला इमिग्रेशन एंड बर्थ और दूसरा होगा emigration. Emigration and death, growth curve of population will. तो ये देखेंगे इमिग्रेशन मतलब आने वाला और बर्थ, किसी एरिया में जो है लोग आ भी रहे हैं और बर्थ भी हो रहे हैं और ये ज़्यादा हो रहा है किसके कंपैरिजन में, तो जो इस एरिया में, अ, डेथ हो रहा है और यहाँ से जो पला-, पलायन कर रहे हैं या माइग्रेट कर रहे हैं, तो क्या होगा, जाहिर सी बात है यहाँ का पॉपुलेशन बढ़ेगा और पॉपुलेशन जो बढ़ेगा वो बेतहाशा बढ़ेगा और ये क्या कहलाएगा, एक्सपोनेंशियल फेज। हाँ, in 2005 for each of the 14 million people present in a country point G, हाँ, इसका जो है वो क्या होगा, मैथमेटिकल डिराइवेशन जो है ये आप लोगों को दिया गया है, कहाँ पर में, अ, नोट्स में दिया गया है। हालांकि आजकल ये सब क्वेश्चन जो है ये नहीं पूछते और इसका आंसर अगर करीब देखा जाए तो वो 16.8 के लगभग होते हैं, जो 17 मिलियन के अप्रॉक्स बनता है। Next, X is the right Granted by government to an inventor to prevent others from commercial use of his invention. When X are granted for biological entities and for the product derived from them, these are called Y. ठीक है, तो इसको जो है सो पेटेंट एंड बायो पेटेंट कहेंगे। एक्स को पेटेंट एंड वाई को बायो पेटेंट कहेंगे। ठीक है, बाकी क्यों नहीं कहेंगे पेटेंट सी के, ठीक है। बायो, बायोपायरेसी हमने कहा जो ये चुराना हुआ थे, इसके बाद जो है सो पायरेसी मतलब चोरी हो गया, बायोपायरेसी मतलब बायोलॉजिकल, तो ये इसीलिए गलत, यहाँ पर भी चोरी की बात आ गई, इसीलिए ये सब नहीं होंगे। Next, most widely used bio weapon is, यहाँ पर मैं ये देखो वो, वो <clears throat> ये रहता है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम होते हैं एक, और दूसरा होता है एंथ्रैक्स का। ठीक है, तो यहाँ पर मैं बैसिलस एंथ्रेसिस जो होगा ये स्पोर एंडोस्पोर फॉर्मेशन करने वाला जो रहते हैं, ये बहुत ही बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा परेशान करने वाला डिजीज होते हैं, और इसी को जो है सो एक्चुअली में बायो वेपन के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है choose the correct option regarding retrovirus. Retrovirus मतलब क्या हो जाता है, आरएनए वायरस। आरएनए वायरस से क्या होगा, आरएनए वायरस में रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होता है, जो इन्फेक्शन, जो <clears throat> होस्ट में इन्फेक्शन के बाद क्या करते हैं, अपने रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम के मदद से जो है ये बनाते हैं आरएनए से डीएनए, फिर डीएनए से आरएनए बना करके ये काम करते हैं। और इस हिसाब से देखेंगे तो ये क्या कहेंगे, an RNA virus that can synthesize DNA during infection, सही है। ए डीएनए वायरस गलत हो गया, दैट कैन सिंथेसाइज गलत। ए सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस, ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस नहीं, ये जो होगा 97 का जो होगा वो ए सही आंसर। 98 GEAC stands for genetic engineering approval committee. कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, सिंपल लाइन है। हाँ, 99 BT cotton is not a bacillus thuringiensis, ये एक जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है। ठीक है, एक बैक्टीरियल जीन एक्सप्रेसिंग सिस्टम नहीं, तो बैक्टीरियल जीन जो होगा वो उसमें जाएगा, ये बात सही है। बैक्टीरियल जीन को जो है उसमें डाला जाता है जो कि एक्सप्रेस करता है पॉइजन के लिए। ठीक है, तो ये होगा। इसके बाद इंसेक्ट रेसिस्टेंट बिल्कुल है जी, रेसिस्टेंट टू ऑल पेस्टिसाइड ये गलत है।
ठीक है। And next question, which of the following statement does not hold true for restriction enzyme? Restriction enzyme जो है वो क्या सब करता है, तो ये हम लोगों को बायोटेक्नोलॉजी में पता है। जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या करता है, डीएनए स्ट्रैंड को कट करता है। अगर ये सिंगल कट करे और दो पीस कर दे तो एक्सोन्यूक्लिएज, अगर बीच में डबल कट करके एक पीस निकाले तो फिर क्या कहलाएगा, एंडोन्यूक्लिएज। ठीक है। <clears throat> तो ये rest it recognises a palindromic nucleotide sequence, सही है। इट इज एन एंडोन्यूक्लिएज, ये भी सही है। It is isolated from virus, गलत है। It produces the same kind of sticky ends in different DNA molecules, सही है, क्योंकि हर एक का जो होगा एक पर्टिकुलर रिकॉग्निशन साइट होगा और यहीं पर में जो है ये क्या किया जाएगा, ए, क-, <coughs> इसी का यूज किया जाता है। तो कुल मिलाकर के आंसर क्या होगा, it is isolated from virus. ठीक है, तो बच्चों आप लोगों को जो है ये सारा हंड्रेड क्वेश्चन हो गया, इस पर मैं ध्यान दीजिएगा। जो आपको पेज नंबर का रेफरेंस भी दिया है, आप इसको गौर कीजिएगा और इसी से जो है सो एग्जाम में सब कुछ होंगे। हाँ, लेकिन जो कुछ ध्यान देने वाली बात होगी, जो सब्जेक्टिव में sexually repro sexual reproduction in flowering plant में ये फर्टिलाइजेशन का, ट्रिपल फ्यूजन का, इसको ध्यान रखेंगे। ठीक है, ए आर टी को लेकर के जो रहते हैं डिफरेंट मेथड, पॉलिनेशन हो गया इधर प्लांट में, इसको ध्यान रखेंगे। हाँ, इसके बाद जो है so next molecular basis of inheritance में एच जी पी से रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे उन सबको भी लॉन्ग टर्म इसमें रखेंगे। उसके बाद आर एफ एल पी का भी जो रहेगा, हाँ, उसके बाद नेक्स्ट बायोटेक्नोलॉजी, और ख़ास करके इसके जो है एन सी ई आर टी के लास्ट यूनिट का लाइन बाय लाइन हम लोग ध्यान याद करेंगे, वो इस सब को करेंगे तब सब कुछ अच्छा रहेगा। Best of luck for the exam, thank you.